Hello guys, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं ARTS सेक्शन के सेकंड चैप्टर HISTORY की बात करने वाले हैं, जिसमें हम देखेंगे कि इंडिया में पहली सिटीज कैसे आई थी, कैसे सिविलाइजेशन जो सेट हो गया था, जो हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, फर्स्ट फार्मर्स के अंदर पढ़ा था कि कैसे हम धीरे-धीरे हमारे वॉन्डरिंग, वॉन्डरिंग हंटिंग लाइफस्टाइल को सेटल कर चुके थे, एग्रीकल्चर कर चुके थे। तो वही जो आगे जाके सिविलाइजेशंस में कन्वर्ट हुई, जो हमने कुछ नाम पढ़े थे, Indus valley civilization, Harappan civilization नाम अगर आपको याद होगा, उसी के बारे में हम देखेंगे कि वही हमारे यहाँ पे पहली सिटीज फॉर्म हुई थी एंशिएंट टाइम की। सो, वो हम डिटेल में हम पढ़ने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है, चैप्टर लेंदी है लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। आपको अगेन मैं सजेस्ट करूंगा video आपको कंटिन्यूस नहीं देखना है, आपको 40-40 मिनट्स के अनुसार या पेजेस जितने हो जा रहे हैं, जितने टॉपिक कवर हो रहे हैं, अलग-अलग सिटीज अगर कवर हो रही है, उसके अनुसार आपको पॉज करना है, नोट्स लिखना है, पढ़ना है, कुछ और काम करना है, कुछ और पढ़ना है, उसके बाद वापस से video कंटिन्यू करना है। Okay, let me share the text book with you guys. अगर अब तक आपने मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी SUBSCRIBE कर लीजिए एंड शेयर करिए गाइस, शेयर करिए अपने दोस्तों के बीच में शेयर करिए। Okay, so as you can see the text book first cities of India, second chapter history section arts का हम लोग पढ़ रहे हैं एंड uh, हमने फर्स्ट चैप्टर देख लिया था, बहुत प्यारा सा। अब हम देखेंगे सेकेंड चैप्टर। सो यहाँ पर हम इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी कि जो हमें HARAPPA सिविलाइजेशन के नाम से जिसे हम जानते हैं उसके बारे में हम देखेंगे। अब आपको पहले थोड़ा सा लॉजिक समझना है, बहुत बार ये कंफ्यूजन हो जाता है बच्चों को। देखिए ये सारी चीजें बहुत पुरानी थी, वो हमने बाद में डिस्कवर की थी, बाद में हमने उसे खोजी थी, एक्सकेवेशंस किए थे। ब्रिटिश सरकार जब यहाँ पे थी उन उन्होंने बहुत सारे, अगर आपको याद होगा, सो उन्होंने बहुत सारे एक्सकेवेशंस यहाँ पे कंडक्ट किए थे अलग-अलग जगहों पे, तब हमें ये साइट्स मिले थे। और जो, जो रीजन के अनुसार, जो आसपास रिवर है उसके अनुसार, ये सब के अनुसार उसका नेमिंग किया गया है। ओके, उस जमाने में एक्चुअल में जब वो लोग थे वो उसे HARAPPA कहते थे, वो उसका कोई ये नहीं है, प्रूफ नहीं है हमारे पास, वो उसे कुछ और ही नाम से बोलते होंगे सिटी को, लेकिन ये हमने उस चीज को नाम दिया HARAPPA। HARAPPA वर्ड का मीनिंग एक तमिलियन वर्ड से आता है जिसका मीनिंग होता है जो रिवर के पास में हो, ठीक है। सो माना जाता है वहीं से ये वर्ड निकला है HARAPPA. तो अब सबसे पहले हमें उस जगह को मिला था तो उन्हें हमने HARAPPA नाम दे दिया था, और उसके बाद वहाँ की जो एक कैरेक्टरिस्टिक्स थी, वहाँ के जो एक पैटर्न था कि अच्छा यहाँ पे घर इस तरह से होते हैं, अच्छा यहाँ पे इस तरह के टूल्स इस्तेमाल होते हैं, अच्छा यहाँ पे स्ट्रीट्स इस तरह से बनी हुई हैं, तो ये हमें अलग-अलग जो एविडेंस मिला, उसके बाद हमने और भी इंडिया में और आज का जो पाकिस्तान हो चुका है अभी, तो और भी जितना पूरा हमने अलग-अलग हमें जगहों पे जितने भी साइट्स मिले उसको हमने कनेक्ट किया कि अच्छा ये तो सेम तरीका का घर है जो हमने वहाँ देखा था, अच्छा ये तो सेम तरीके के स्टेप्स बने हैं, सेम तरीके का इनका स्ट्रीट्स बना हुआ है, तो ये सारा चीज जो है हमने कनेक्ट किया। और वो टोटल जितने भी साइट्स है, वैसे अराउंड 2000 प्लस साइट्स है कुछ, वो सारा ओवरऑल हड़प्पन सिविलाइजेशन के अंदर आता है, लेकिन हर साइट का एक इंडिविजुअल नाम भी मौजूद है जो उस पर्टिकुलर एरिया या पर्टिकुलर रीजन के आसपास की रिवर या पर्टिकुलर गाँव के आसपास के ऊपर उसको नाम दिया गया है। फॉर एग्जाम्पल गुजरात में एक हड़प्पन साइट है धोलावीरा करके, तो धोलावीरा एक गाँव है गुजरात के रण ऑफ कच्छ में, तो वहाँ उसके बेसिस पे इसको नाम दिया गया है। सो ये आपको थोड़ा लॉजिक समझना है कि यहाँ पे आप हड़प्पन सिविलाइजेशन यानी एक पूरा बड़ा सा हम जो सिविलाइजेशन की बात करेंगे उसके अंदर सिटीज अलग-अलग पढ़ने वाले हैं, जो अलग-अलग साइट्स है उसके बारे में पढ़ने वाले। तो मेन मेजर सिटीज कौन से हैं, मेजर यानी सबसे बड़े-बड़े सिटीज कौन से, साइट्स तो बहुत सारे मिले हमको, लेकिन मेजर सिटीज कौन से हैं उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे जो हड़प्पन सिविलाइजेशन के अंदर आता है। और उसी के अंदर हड़प्पन सिविलाइजेशन के अंदर हड़प्पन एक सिटी भी आती है और MOHANJODARO एक अलग सिटी आती है, धोलावीरा एक अलग सिटी आती है। तो ये आपको यहाँ पे समझना है पहले एक पूरा concept. Okay, let's just start reading. बहुत ही इंटरेस्टिंग सा, बहुत प्यारा सा चैप्टर है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन। तो इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या थी, मतलब क्या चीजें हमने देखी जिससे हमने बोला कि अच्छा ये हड़प्पन सिविलाइजेशन है। It has been mentioned earlier that the roots of Harappan civilization are to be found in the pre-Harappan culture of Neolithic times at Mehrgarh in Balochistan. तो हमने लास्ट चैप्टर में ये बात देखी थी कि बलूचिस्तान में जो मेहरगढ़ नाम का जो जगह था वहाँ पे हमने नियोलिथिक सेटलमेंट चालू कर दिए थे और वही हमारा आगे के लिए बेस बन चुका था, वही सिटीज में कन्वर्ट हुआ था। ये बात हम पढ़ चुके हैं। This culture is known as Togau culture. इसका प्रोनाउंसिएशन I don't know क्या है एग्जैक्टली। तोगाओ कल्चर, तो वो जो कल्चर था उसे क्या कहा जाता है, तोगाओ कल्चर कहा जाता है। यानी नियोलिथिक और हड़प्पन के बीच का एक जो प्री हड़प्पन फेज चल रहा है, हमारा ट्रांजिशन फेज चल रहा है। It shows traces of the beginning of Harappan culture. तो यहाँ पर हमें सबूत मिलते हैं कि ये हड़प्पन कल्चर स्टार्ट होने वाला है अभी।
जीन या John Francis Zaries and Richard Meadow conducted the excavations at Mehrgarh. Mehrgarh में जिसने एक्सकेवेशंस किया था उन ऑफिसर्स के नाम यहाँ पे दिए गए हैं। Another Neolithic culture of the pre Harappan period is known as Ravi और हकरा कल्चर। ये रिवर के नाम है, रवि रिवर, हकरा रिवर का नाम है पंजाब, और जो करंट पाकिस्तान में पड़ जाता है, ठीक है, आधा पंजाब पाकिस्तान में है, तो ये आपको थोड़ा समझना है। अभी पंजाब कहूंगा तो सिर्फ हमारे तरफ का नहीं, आपको वो पूरा देखना है। सो, ये रवि रिवर, हकरा, ये रिवर के बेसिस पे उसको नाम दे दिया हमने। तो ये भी एक साइट है, नियोलिथिक साइट है जो प्री हड़प्पन बनी, यानी यहीं पे आगे जाके हड़प्पन साइट आ गई ऐसा। It means it its remains have been found during the excavations at sites like Harappa. तो ये Harappa ओवरऑल कहां पे जगह मिली? पंजाब, जो कहां पर है? पाकिस्तान में। कुनाल, भिराना एंड फरमाना इन हरियाणा। तो ये अलग-अलग साइट्स के नाम है जहां पर हमें ये पूरा ट्रैक जो हमने किया, रवि रिवर का ट्रैक या हकरा रिवर बोल दो, उसका जो ट्रैक किया वहां पे हमें ये सारे साइट्स पे प्री हड़प्पन पीरियड, वो आगे जाके Harappa में कन्वर्ट होने वाला, वो हमें सबूत मिले। A few years ago, it was strongly believed that Vedic Aryans arrived in India at about 1500 before Common Era. However, no information was available regarding the period before that. तो कुछ समय पहले, कुछ सालों पहले हम बहुत स्ट्रांगली, बस हम इतना ही जानते थे कि पंद्रह सौ, पंद्रह सौ before common era, Jesus Christ के बर्थ के 1500 साल पहले वैदिक आर्यंस हमारे यहाँ पे आए थे ना। वैदिक आर्यंस आर बेसिकली आर्यन वो कॉम कही जाती है, आर्यन वो रेस कही जाती है जिसमें आ, ईरान पर्शियन, ईरानी पर्शियन जो है और आ, जो इंडियन कॉन्टिनेंट में आते थे लोग, वो लोग का मिक्स कास्ट जो आया था उसे आर्यन रेस कहा जाता है। ओके, सो ये हम हमारे पास अवेलेबल नहीं थी इंफॉर्मेशन, हमारे पास यही इंफॉर्मेशन एक थी। लेकिन this situation continued till the discovery of Harappa in 1921। तो देखिए कितने साल बाद, ऑलमोस्ट 2000 साल बाद, यानी 1500 साल और फिर जीसस क्राइस्ट का birth, that is our first century, और फिर 1920, 1920, 1921, सो ऑलमोस्ट, और टोटल अगर गिनूंगा तो अराउंड 4000 इयर्स बाद हो गया। ओके, तब हमने डिस्कवर करना चालू किया। इतने टाइम से वो साइट्स हमें पता ही नहीं थी, इतने टाइम से वो सारी साइट्स वो गड़ी हुई थी या you know discovered ही नहीं था एरिया वो पूरा का पूरा। This situation continued till the discovery of Harappa in 1921. 1921 में पहली बार इसकी खोज हुई थी, तो पहली बार ये जगह का हमने इन्वेंशन, डिस्कवरी किया था, not invention sorry, discovery किया था। फिर नेक्स्ट, उसके नेक्स्ट ईयर में ही MOHANJODARO साइट मिला था। MOHANJODARO, MOHANJODARO का लिटरल मीनिंग होता है माउंड ऑफ द डेड। तो माउंड यानी कि जो हम एक माउंटेन जैसा एक छोटा सा बना देते हैं, एक थोड़ा सा ग्राउंड लेवल से ऊपर की तरफ का हमने अगर एरिया बना दिया है मिट्टी को जमा करे तो उसे माउंड कहा जाता है। Okay, so mound of the dead, ऐसा इसका लिटरल मीनिंग ट्रांसलेशन होता है। तो ये इसलिए क्योंकि वहां पे हमें स्केलेटन्स वगैरह मिले थे, हमें ये पता पड़ा था कि क्रिमेशन साइट्स वगैरह हैं वहां पे, सो ये उस बेसिस पे नाम दिया गया है। ओरिजिनली वो लोग जो थे एक्चुअल में वो जगह पे रहने वाले तीन चार हजार साल पहले, वो लोग उसे MOHANJODARO कहते हैं, ऐसा नहीं है इसका मीनिंग। ये आपको थोड़ा सा लॉजिक समझना है। The discovery of Harappa civilization at these two places stretched the antiquity of Indian history to 3500 to 3000 before Common Era. तो जैसे ही ये डिस्कवरी हुई तो हम जो 1500, सिर्फ 1500 तक का ही अपना HISTORY जानते थे, वो सीधा 3 और 1500 हम आगे चले गए। 3000, 3500 बिफोर कॉमन एरा से अब हमारी HISTORY का हमें ट्रैक पता पड़ गया, इंडियन लैंड का हमें HISTORY पता पड़ गया। Okay, at that time, a well-developed and a rich civilization had flourished in the Indian subcontinent. It extended from Afghanistan to Maharashtra, from Makran coast to Haryana. तो ये अब उसका ये पूरा बता रहे कि अब हमें इतनी पुरानी साइट मिल गई और अब हमारी HISTORY जो सिर्फ 1500 साल तक की हमारे पास थी बिफोर कॉमन एरा तक की, अब वो और 1500 से 2000 साल आगे की हमें पता पड़ गई, that is 3500 से हमें HISTORY पता पड़ गई। और हमें पता पड़ा कि एक बहुत ही प्यारा सा सिविलाइजेशन था यहाँ पे, फ्लोरिस्ट, फ्लोरिस्ट यानी बहुत ही अच्छा खासा चलने वाला सिस्टमेटिक सिविलाइजेशन था यहाँ पे, जो महाराष्ट्र से लेके, महाराष्ट्र से लेके, जो प्रेजेंट पाकिस्तान पड़ता है, वहां अफगानिस्तान, पाकिस्तान के आगे अफगानिस्तान, वहां वो पूरा एरिया से लेके Makran, that is Makran coast Pakistan side आता है, वहां से लेके हरियाणा तक, ये पूरा इतना एरिया जो आप मैप में भी ये देख सकते हो, ये पूरा इतना एरिया जो है आ, आ, Harappan civilization, Indus valley civilization माना जाता है। इसका total area covered is 15 lakh square kilometers, 15 lakh square kilometers. The Harappan civilization belonged to Bronze Age. तो स्टोन एज चल रहा था, अगर आपको याद होगा, नियोलिथिक वगैरह हमारा स्टोन एज था। अब हम लोग ब्रॉन्ज एज में आ चुके हैं, हम लोग मेटल्स का इस्तेमाल करना सीख गए हैं। हमने एलॉय, ब्रॉन्ज एक एलॉय होता है, आपको पता होगा, ब्रॉन्ज एज उसे कहा जाता है। Okay, so far more than 2000 sites of Harappan civilization have been recorded. तो मैंने आपको ऑलरेडी कहा कि बहुत सारे हड़प्पन साइट्स है अब, जो अलग-अलग सिटीज वगैरह है, अलग-अलग लोकेशंस है जहां पे हमें प्रूफ मिले कि अच्छा ये तो HARAPPA जो ओरिजिनल था वैसा हमने देखा था, तो ये सेम कल्चर है, वही टाइम का होगा, ऐसा हमने गेस किया हुआ है, ऐसा हमने अजम्पशंस किए हुए हैं। तो मोर देन 2000 साइट्स अब हमारे पास रिकॉर्डेड अवेलेबल है। The remains found in the cities like, उसमें से अब मेन मेन सिटीज के नाम लाइक Harappa जो मेन सिटी थी जो सबसे पहले हमें मिली थी, MOHANJODARO, KALIBANGAN, KALIBANGAN इसका नाम है, एक्चुअल लिटरल मीनिंग इसका होता है काली कंगन जो होता है, कंगन, बैंगल, बैंगल जो होता है, काली ब्लैक बैंगल्स इसका मीनिंग होता है, KALIBANGAN, LOTHAL, DHOLAVIRA, RAKHIGARHI एटसेट्रा। तो ये कुछ मेन सिटीज है जो बहुत ही बड़े-बड़े सिटीज है, दूसरे Harappa साइट्स है ये सारे, जो हम यहाँ पे डिटेल में देखने वाले हैं, इसके बारे में पढ़ने वाले कि यहाँ पे ऐसी क्या चीजें मिली थी जिससे हमने इसको कनेक्ट किया और क्या उनकी कुछ और स्पेशलिटी थी। तो ये सारे सिटीज के बारे में आज हम पूरा पढ़ने वाले हैं। The city of this, uh, the history of this cities have three stages. तो इनकी तीन स्टेजेस है हर सिटी का। Early Harappan period, mature Harappan, that is also called the urban period of Harappa, and late Harappan period. तो अगेन पीरियड को हमने डिवाइड कर दिया, जैसे हमने, अ, अ, नियोलिथिक, अ, अब फिर हमने पेलियोलिथिक किया था, स्टोन एज को डिवाइड किया था, वैसे यहाँ पर भी हम हरप्पन जो इनका हमें, अ, एक पूरा रेंज मिला है, इतना बड़ा 2000 इयर्स से 3000 इयर्स का स्ट्रेच मिला है, उसको हमने डिवाइड कर लिया है। अर्ली हरप्पन पीरियड, मैच्योर यानी एक्चुअल में जब सब लोग बहुत अच्छा खासा सिटी, सब ट्रेड वगैरह सब कुछ अच्छी तरह से चल रहा है, धूमधाम से सब कुछ चल रहा है, that is mature urban period. और फिर लेट पीरियड यानी अब धीरे धीरे डिक्लाइन हो रहा है, प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, सिटीज बर्बाद हो रहे, बंद हो रहे, खराब हो रहे, डूब जा रहे, अर्थक्वेक हो रहे, या बेसिकली वो सिविलाइजेशन नष्ट हो रही है। Okay, the question regarding the authors of the Harappan civilization still remains mysterious. तो ये सब इंफॉर्मेशन हमें जो आधी मिली है, किसने क्या लिखी है, वो अभी तक मिस्टीरियस हमें ठीक से पता नहीं है। Some of the main characteristics of the Harappan cities are, तो पहले तो हम लोग मेन कैरेक्टरिस्टिक्स जो हम अभी पढ़ने वाले वो मेन बातें हैं जो सब सिटीज में कॉमन होने वाली है, वो हर एक हरप्पन साइट को आइडेंटिफाई करने के लिए काम होने वाली है। तो वो क्या बातें हैं, वो क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, वो क्या फीचर्स है जिससे हम कहेंगे कि ये अच्छा, ये जो है इसके वजह से ये हरप्पन सिटी है। ओके, तो वो हम पढ़ेंगे। एकदम सिंपल, एकदम बेसिक है सारा। Let's read it. सबसे पहला सिस्टमेटिक टाउन प्लानिंग, यानी कि जितनी भी साइट्स हमें मिली है बहुत सिस्टमेटिकली प्लान था, बहुत अच्छी तरह से प्लानिंग की गई थी। रोड्स बहुत ही सिमेट्रिकल बने थे, घर बहुत अच्छे से बने थे, रोड्स चार रस्तों में कट होते थे एंड पैरेलली जाते हैं पूरे पूरे लाइक पूरे सिटी को कवर करते, पूरे टाउन को कवर करते, लोग एक जगह से दूसरी जगह आसानी से जा सकते। तो ये सब बहुत ही सिस्टमेटिक प्लानिंग कहा जाता है। घर अच्छी तरह से बनाना, ब्रिक्स क्या यूज करना, घर के शेप क्या होना, कैसे होना, ये सारी चीजें उसमें आ जाती है।
So let's see that houses of baked bricks complete with bathrooms, toilet, wells, etc., existence of granaries, impressive public monuments, English bond masonry, excellent drainage system, public bath, two or more divisions of city with each division enclosed by independent fortification walls, streets crossing each other with right angles and the resulted blocks used for building houses, that is grid pattern. तो ऑलरेडी मैंने जैसा आपको बोला कि चार रास्ते वगैरह थे, तो हर घर में बाथरूम टॉयलेट अवेलेबल है, वेल अवेलेबल है, ग्रेनरीज, ग्रेनरीज यानी ग्रेन स्टोर करने के लिए इनका एक कॉमन जगह या, अ, बीच में एक पूरा जहां पे सबका ग्रेन स्टोर हो रहा है वो अवेलेबल है। बहुत अच्छे पब्लिक मॉन्यूमेंट्स बने हुए हैं, impressive public monuments shape design वाले। बॉन्ड मेसनरी, तो ये बॉन्ड मेसनरी क्या है? It is basically brick, brick को अरेंज करने का टेक्निक होता है। मेसनरी मिस्त्री जो काम करता है, जो ईंटें लगाता है। तो I am just gonna show you एक सिंपल सा ये बॉन्ड मेसनरी यहाँ पे बेसिकली क्या है। सो मिस्त्री जो काम करता है, जो, अ, कंस्ट्रक्शन करता है, उसे मेसनरी कहा जाता है इंग्लिश में, बॉन्ड मेसनरी। तो ये it is the method in which आप दो ईंट को, अ, हेडर पोजीशन में रखते हो, दो ईंट को हेडर में रखते हो और दो ईंट को आप stretches, this is called stretches. ये हेडर पोजीशन है और ये स्ट्रेचेस पोजीशन है। तो आप ये ऐसे करके इस, इस तरह का पैटर्न बनाते जाते हो, इस तरीके का पैटर्न बनाते जाते हो और आप अपना जो भी है कंस्ट्रक्शन करते हो। Header and stretches, two header two stretches. इसके ऊपर फिर अलग से लाइक, लाइक लेयर बन, ये वॉल बना रहे हो आप, राइट। तो ये मैंने एक लोअर लेवल आपको क-, कैसे दिखेगा, एक लेयर कैसे दिखेगी वो दिखाई। तो ये ऊपर ऊपर ऊपर, इसके ऊपर आप ऐसे रखना चालू करोगे और इसमें फिर हेडर कर दोगे, स्ट्रेचर पे हेडर हो जाएगा, हेडर पे स्ट्रेचर हो जाएगा। तो इस तरह से क्या होता है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बन जाता है और वो वॉल अच्छी तरह से खड़ी रह सकती है। सो that is, ये यहाँ पे पूरा उसका एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है आपको। इससे अर्थक्वेक प्रोन रीजन में अच्छा खासा फायदा होता है कि अर्थक्वेक वगैरह में वो बिल्डिंगें गिरती नहीं है। ये सारे अच्छे फीचर्स थे। पब्लिक बाथ थे, पब्लिक बाथ बेसिकली अगर बोलूं तो बेसिकली स्विमिंग पूल हो गया एक तरह से, स्विमिंग पूल्स थे। अच्छा ड्रेनेज सिस्टम था, ये बहुत अच्छा था। अच्छा ड्रेनेज सिस्टम, पूरे सिटी का कचरा पट्टी माल पूरा जो भी गंदगी है बाथरूम बाथरूम का सब कुछ अच्छे से एग्जिट होता था। बहुत अच्छा ड्रेनेज सिस्टम था, इतना बड़ा बड़ा ड्रेनेज सिस्टम था और अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम भी था, यानी कि सिटी स्ट्रीट्स के नीचे अच्छी तरह से जा रहा था। ओके, और वहां अंदर से अंदर इंसान जाके पूरा क्लीन वीन भी कर सकता है, इतना, इतना स्पेशियस भी था वो ड्रेनेज सिस्टम। ओके, ये सारे फोटोज वगैरह हम देखेंगे थोड़ी देर में। टू और more division of city, city को डिवाइड कर दिया था उन्होंने, लाइक, uh, मेन डिविजन्स कर लिए थे। जैसे कि अगर let, let, let me, let me show you, let me show you, let me show you, अगर, अगर ये एक प्लॉट है और तो सिटी को उन्होंने समझो, uh, पार्टीशन करके रखा हुआ है। ये एक पार्ट है, उसमें ये एक फिर आधा पार्ट है, फिर ये एक पार्ट है। तो ऐसे पार्ट्स में डिवाइड करके रखा था सिटी को, पार्ट्स में डिवाइड करके रखा था उन्होंने। और फिर जैसे कि यहाँ पे मेन लोग जो नोबल्स वगैरह है यहाँ पे रह रहे, बड़े-बड़े ट्रेडर्स है यहाँ पे रहते हैं, फिर यहाँ पे वर्कर्स रह रहे हैं, ऐसा कुछ ऐसा सब पार्टीशंस पूरा करता। ये फिर कॉमन एरिया है सबके लिए, यहाँ पे सब अलग-अलग लोग आपको मिलेंगे, यहाँ पे मार्केट है। तो ऐसा इन्होंने डिवाइड करके रखा था और ये बीच में फोर्टिफिकेशन करके रखा था। फोर्टिफिकेशन यानी कि क्या होता है, फोर्ट की तरह उसे वॉल्स चारों तरफ से हर जगह से वॉल्स उन्होंने बना के रखी थी ताकि कोई भी बाहर से कहीं पे भी अंदर एंट्री ना कर सके। चारों तरफ से हर जगह पे हर डिवीजन का उन्होंने फोर्टिफिकेशन करके रखा था। फोर्टिफिकेशन का मतलब होता है फोर्ट की तरह उसे बना के रखा था, हाई वॉल्स बना के रखी थी हर डिवीजन के ऊपर। ये यहाँ पे बात लिखी हुई है। Fortification of the walls, streets crossing right, right angle पे स्ट्रीट्स अच्छी खासे उन्होंने like you know right angle पे स्ट्रीट्स उनके कट होती थी, तो that is right angle streets. और ग्रिड पैटर्न, तो ग्रिड पैटर्न वही होता है कि आप लाइन से हाउसेज है, लाइन से स्ट्रीट्स है, this is called a grid pattern, okay, streets and houses का। सो ये सिस्टमैटिक, इसे कहते हैं systematic town planning. Let's see ahead. Central administration, तो अब हर चीज का सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन था, यानी कि हर चीज को चलाने वाला एक मेन गवर्नमेंट जैसा एक सेंट्रल अथॉरिटी थी जहां से सारा काम सिस्टम वगैरह चलता था। Administrative control over the distribution of water and other resources, पानी और खाना वाना, जैसे मैंने कहा ग्रेनरीज जो थी कॉमन ग्रेनरीज थी, सारा ग्रेन वहीं स्टोर होता था, वहां से लोग ट्रेड वगैरह करके अपना अपना घर पे लेके जाते थे खरीद के या जैसे भी है बार्टर वगैरह करके। सो, एक कॉमन उसका डिस्ट्रीब्यूशन चैनल था। स्टैंडर्डाइजेशन था, स्टैंडर्डाइजेशन था यानी कि हर जगह पे सेम तरीके का आपको मिलेगा। तो ब्रिक्स का साइज यहाँ पे हमें दिया, ब्रिक्स का रेशियो हमें दिया है one is to two is to four, यानी तो ब्रिक थ्री डायमेंशनल में अगर आप देखेंगे तो कुछ ऐसा लाइक you know structure होता है, right, it's a it's a kind of a cuboid, it's a cuboid, right. तो इसका उन्होंने रेशियो बताया हुआ है कि one is to two is to four ratio में ब्रिक हर जगह पे सेम आपको मिलेगा। And weights increasing in the proportion of eight, और वेट्स भी प्रपोर्शन में थी जो आठ आठ के हिसाब से बढ़ते जा रही थी। Set style of shapes and painted design of pottery, pottery में भी एक फिक्स तरीका का स्टाइल था, शेप्स था, पेंटेड डिजाइन थे। Majestic and non residential buildings for public administrative offices, और बहुत ही बड़े मैजेस्टिक यानी बहुत बड़े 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 नॉन रेसिडेंशियल, वहां पे कोई रहता नहीं था, बड़े बड़े पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसेस जिस बिल्डिंग, ओके, जैसे जैसे आज की तारीख में हमारी कोई गवर्नमेंट ऑफिस हो गई बड़ी सी, तो वैसा हमने देखा था। ये सारी प्रूफ है सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन का। सोशल ऑर्गेनाइजेशन, हर चीज सोशल हायरार्की में थी, यानी कि सोसाइटी वाइज डिवाइडेड था। पावर ये सब बहुत डिपेंड करता है, पावर क्लास, ये स्किल्ड लेबर, ये नोबल लोग अलग, प्रीस्ट अलग, तो ये सब जो क्लास फॉर्मेशन जो हमने देखा था नियोलिथिक से ही स्टार्ट हो गया था, जिसका बेस वो सब यहाँ पे बहुत स्ट्रांग हो चुका था।
Social hierarchy based on the position of power, classes of skilled artisans and individuals based on craft specialization, belief systems and artifacts, architecture indicative of them, evidence of burials, uh, burials, evidence of burials indicative of rituals after death. तो ये सारा चीज हमने देखने मिला था कि अलग-अलग क्लासेस फॉर्म हो चुके थे, अलग-अलग स्किल्ड वर्कर्स अलग-अलग कर दिए गए थे, आर्टिस्टन्स जिसकी जैसी स्किल है उस बेसिस पे अलग हमने देखा है। इसी पे बिलीफ सिस्टम पूरा बना हुआ है। एंड यही चीज आगे जाके जो हम आज भी देखने मिलती है कि ई जो you know like ऊंच नीच वाला जो कंसेप्ट है हमारा बेसिकली, उसकी यहाँ पे बात हो रही है। तो ये चीज तभी से चालू हो चुकी थी, क्लासेस बन चुके थे अलग-अलग। हालाँकि तब उतना रॉन्ग वे में नहीं शायद से होता होगा जितना अब हो चुका है वो। तो ये था। एंड दूसरा हमें मिला था कि ये लोग मरने के बाद अपने, अ, जो, जो भी पर्सन उसको अच्छी तरह से रिचुअल यानी गाड़ते हैं या उसको जलाते हैं या जो भी उसका अच्छी तरह से उसका रिचुअल पूरा करते हैं। तो बरियल साइट्स, जैसे कि मैंने कहा था बरीड, तो माउंड इसलिए नाम था mound of the dead, Mohenjodaro नाम इसलिए क्योंकि बहुत सारे हमें बरीड साइट्स मिले थे। So that was also common feature. Economy, economy wise mass production of goods for trading purpose. तो यहाँ पे मास प्रोडक्शन होता था, तो ये सारे सिटीज आपस में कनेक्टेड कैसे थे? ट्रेड होता था, इधर का ट्रेड उधर जा रहा है, उधर का ट्रेड इधर मिल रहा है, उधर कुछ बेचा जा रहा है, इधर कुछ लिया जा रहा है, ये सारा इनके बीच में होता था। That is one of the main feature जिसकी वजह से हमें पता पड़ा कि ये सारे साइट्स कनेक्टेड है और ये सब एक ही टाइम पे, एक ही टाइम में HISTORY में मौजूद थे, और वो टाइम हमने दे दिया नाम Harappan civilization. Mass production of goods for trading purpose, for example, well shaped beautiful earthen pots, statues, metal objects of gold, silver, copper, bronze, various types of beautiful beads, etc. Concentration of factories, residence of artisans in a particular area of city was for the sake of convenience of the production, flourishing internal and distant trade, administrative control over the trade transaction. तो ये सारी बातें इकोनॉमिक में उन्होंने बता दिया। जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया जो पार्टीशंस करके रखे थे सिटीज के, तो एक सिटीज में जैसे प्रोडक्शन हाउस है जहाँ पे कुछ उन लोग, अ, अ, पॉटरी का काम करते हैं या कुछ बीड्स बनाते हैं या कुछ और मेटल वर्क करते हैं, ये सारा उन्हें, अ, एक पर्टिकुलर लोकेशन पे ही सारे उन्हें जगह मिली थी और उसी के आसपास उनको वर्कर्स के रहने का अलग से रेसिडेंशियल काइंड ऑफ एरिया मिला था। तो ये सब हमने देखा इसके अंदर। और, अ, और ये सारा ट्रेड होता था, एक सिटी से दूसरे सिटी में वो लोग ट्रेड करते थे, उसको भेजते थे, वहाँ से खरीदा जाता था, बार्टर करते थे, ये सारा चीज होता था। ये सब सेंट्रली एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल भी होता था, ये भी आपको समझना है। That was their economy, ये उनका कमाने का जरिया था तभी। फिफ्थ वन हमें यहाँ पे है use of developed writing system. तो उनके पास सील्स हमें मिले थे, हड़प्पन सील्स, आपको पता होगा, हमने पहले के चैप्टर्स में टेंथ में भी थोड़े बहुत देखे थे। हड़प्पन सील्स, अलग-अलग सील्स वो लोग यूज करते थे, जिससे भी अगेन हमें प्रूफ मिला है कि यहाँ का सील सेम वहाँ पे भी मिला है, वहाँ का हमें दूसरी जगह मिला है। तो ये it means ये कनेक्टेड थे।
Okay, so these are the main five features of Harappan civilization. पूरे सिविलाइजेशन का ये कॉमन फीचर्स है जो हर एक सिटी के अंदर आपको ये बातें अभी देखने मिलेगी। थोड़ा सा और डिटेल में अब हम यहाँ पे जाएंगे सिटी सिटी के अनुसार। सबसे पहली सिटी हम Harappa सिटी को ही लेने वाले हैं जो हमें सबसे पहले मिली थी। Some cities of Harappan civilization, first one is Harappa. Harappa is situated on the banks of river Ravi, तो ये हमने ऊपर ही पहले पढ़ लिया। डिस्ट्रिक्ट शवी शहीवल, डिस्ट्रिक्ट शहीवल इन पंजाब पाकिस्तान, जो पाकिस्तान में पड़ता है पंजाब आज की तारीख में, वहां की बात हो रही है। The ancient site of Harappa had spread on 150 hectares. The first excavation at Harappa began in 1921. पहली बार खुदाई का काम वहां पे 1921 में चालू हुआ था। More excavations were conducted at the site from time to time. Among them, the excavations conducted in the 1946 by Sir Mortimer Wheeler. ये एक ब्रिटिश, ब्रिटिश ऑफिसर थे, सर मॉर्टिमर व्हीलर, इन्होंने जो किया था ये सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है। तो ये आप नाम लिख लीजिएगा। 1946 में जो, तो 1921 से हमने ढूंढ लिया था, अच्छा ये एक साइट है, वो बहुत बड़ा साइट है, वहां पे अलग-अलग आर्कियोलॉजिस्ट आते गए टाइम के अनुसार, अपने अपने, अ, टाइम के अनुसार वो वहां पे अपनी खुदाई का काम करते गए। तो ये जो चीज है ये 1946 में जो सर व्हीलर जो थे उनके टाइम का सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है, क्योंकि उन्होंने सबसे ज्यादा उसमें योगदान दिया। At that time, he was the Director General of Archaeological Survey of India. तो अब ये आपको पता होगा, आपने टेंथ में पढ़ा हुआ है मेरे साथ ही, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया क्या है, तो उसके ये डायरेक्टर जनरल थे उस टाइम पे, और उन्होंने यहाँ पे एक्सकेवेशंस किया था। During the excavation, he could trace the fortification wall around the citadel of Harappa. तो उनके एक्सकेवेशन के टाइम पे उन्होंने ढूंढ निकाला कि फोर्टिफिकेशन है। फोर्टिफिकेशन मतलब मैं आपको बता चुका हूं क्या होता है। फोर्टिफिकेशन है वॉल्स के आसपास, और citadel, citadel is the main higher area. Citadel यानी कि नॉर्मल एरिया से ऊपर की तरफ जहां पे मेन लोग रहते होंगे, तो नोबल्स, प्रीस्ट, वो सब लोग सिटाडेल एरिया में रहते थे। तो Harappa में सिटाडेल एरिया के आसपास का फोर्टिफिकेशन वाला मेन कंसेप्ट इन्होंने ढूंढ निकाला था। The first settlement of the early Harappan period was established around 3300 before Common Era. तो माना जाता है ये करीब 3300 बिफोर कॉमन एरा थी। आज के डेट के अनुसार 5300 साल के आसपास इतने पहले थी ये। It evolved to mature Harappa, that is urban phase में वो आया 2600 बिफोर कॉमन एरा, यानी गैप देखिए ऑलमोस्ट थाउजेंड, ऑलमोस्ट थाउजेंड, uh, इयर्स के बाद, uh, ये हम लोग अर्बन में आ गए। तो वो पहले एक लोअर लेवल पे थे, उतने डेवलप नहीं थे, तो उसको अर्ली हड़प्पन पीरियड हमने कहा है। और मैच्योर हड़प्पन कब बन चुका है? अर्बन यानी अब फुल फ्लेज सिटी पूरी डेवलप्ड है, सारा कंस्ट्रक्शन काम एक तरह से हो चुका है, अच्छा खासा सिस्टम चलना चालू हो चुका है, ट्रेड होता है, लोग अच्छा खासा जी रहे, कमा रहे, खा रहे, पी रहे। तो ये पूरा मैच्योर पीरियड का जो टाइमलाइन है that is 2600 before common era. It reached its peak, और ये एकदम अपने हाईएस्ट पे कब पहुंचा? 2450 से 1900 के आसपास एकदम हाईएस्ट पे पहुंचा, मतलब एकदम एंड पीक, यानी कि वो एकदम टॉप पे पहुंचा, एकदम फ्लोरिश्ड था। उसके बाद से उसका डिक्लाइन चालू हो गया। Around 1900 before Common Era, some internal changes begin to appear in the Harappan cities. This is the time of the onset of the late Harappan phase, और उसी से late Harappan phase चालू हो जाता है। This phase indicates decline of the Harappan civilization. इसी के बाद धीरे-धीरे माना जाता है पूरा हड़प्पन सिविलाइजेशन गायब हो गया, नष्ट हो गया। सो ये देखिए अर्ली हड़प्पन पीरियड हमारा स्टार्ट होता है 3300, यानी कि 3300 में पहली बार हड़प्पन सिविलाइजेशन नियोलिथिक से जो ट्रांसफर होके आ रहा था वो पहला अभी बना है। ओके, अब ये फ्लोरिश्ड यानी बहुत अच्छा बन रहा है, मैच्योर में जा रहा है, उसको कितना टाइम लग रहा है? तो 2600 से हम लोग काउंट करेंगे तो that is almost 400 और 300, तो अराउंड 700 इयर्स लगे उसको मैच्योर बनने के लिए, अराउंड 700 इयर्स लगे उसको मैच्योर बनने के लिए। ओके, मैच्योर पीरियड 700 साल बाद आता है, बहुत बड़ा पीरियड होता है 700 साल। ओके, और फिर और 700 साल तक ये पीरियड ऑलमोस्ट चलता है। 1900 से सिक्स, अ, 2600 भी अराउंड 700 इयर्स होता है, उतने साल ये चलता है और उसके बाद वो डिक्लाइन हो जाता है। So that is how you calculate this. Okay, I hope आपको ये समझ में आ रहा है। ये आप टाइमलाइन लिख लीजिएगा इसका। Early Harappan period started 3300, mature Harappan between 2600 to 1900, जिसमें peak time was 2450, that is 2450 was the peak time, and फिर 1900 के बाद से डिक्लाइन हो रहा है, तो that is late Harappan phase, ये लिख लीजिएगा। Evidence of the first excavations at Harappa had indicated that the city of Harappa has was divided into two parts. That the city of Harappa was divided into two parts. तो पहले के, अ, एक्सकेवेशन में हमें पता पड़ा था कि डिवाइड किया गया था सिटी दो पार्ट्स में। दो पार्ट्स क्या था? Citadel and lower town. तो सिटाडल यानी कि एक एरिया जो थोड़ा सा ऊपर की तरफ है, बड़ा वाला एरिया जहां पे मेन लोग शायद रहते होंगे, नोबल्स, प्रीस्ट वगैरह लोग, इंपॉर्टेंट लोग रहते होंगे, और lower town. However, recent excavation show that it had four divisions. और लेकिन उसके बाद जो हमने और एक्सकेवेशंस करते गए थे, फिर पता पड़ा कि नहीं बाबा, दो पार्ट में नहीं डिवाइड हुआ था, चार पार्ट में डिवाइड हुआ था। Apart from the citadel and the lower town, there were factories and the quarters of artisans in the southeast part of the city. तो सिटी के साउथ ईस्ट पार्ट में फैक्ट्रीज का एक पूरा सेक्शन मिला था और उसी के बाजू में क्वार्टर्स ऑफ आर्टिसन यानी कि जहां पे वो लोग रहते थे वो हमें मिला था।
The area toward the north of the citadel had a granary and the quarters of the workers working there. और जहां पे सिटाडेल मिला था उसके नॉर्थ की तरफ ग्रेनरी थी और ग्रेनरी में सारा स्टोर होता था और वहां पे वर्कर्स काम करने वालों की क्वार्टर्स भी थे। It is obvious that the official staying in the citadel supervised over the granary and the workers working there. ये बहुत ही ऑब्वियस सी बात है, सिटाडेल यानी कि जो अच्छा खासा एरिया है, बड़ा एरिया, टॉप पे एरिया, बाकी से ऊपर की तरफ का एरिया, अपर एरिया जो है, वहां पे, वहां पे ऑफिसर्स एंड वो लोग रहते थे एंड वो लोग वर्कर्स पे निगरानी रखते थे, काम वगैरह लेते थे उनसे। A few working platforms were found near the granary. Granary के यहाँ पे भी प्लेटफॉर्म वगैरह हमें मिला हुआ है। सो, uh, ये चीज I want to show you, एक साइट है बहुत प्यारी सी, हड़प्पन सिविलाइजेशन, uh, की ये साइट है। As you can see this site का नाम ही है W W dot Harappa dot com. Site का नाम ही है Harappa डॉट कॉम। ये साइट बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही डिटेल्ड है और इसको अगर सिर्फ पूरा देखने जाएंगे हम लोग तो हमारा चैप्टर तो रह, रह ही जाएगा बाजू में, क्योंकि इतना ब्यूटीफुल और इतना डिटेल्ड है यहाँ पे। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ये साइट को एक बार ज़रूर देखिए, इस साइट को एक बार ज़रूर, you know, reference करें और आप सीखिए, आपको मज़ा आएगा। बहुत सारे इमेजेस है, बहुत कुछ अच्छा खासा डिटेल लिखा हुआ है। तो आगे जो जो एक सिटीज़ आएगी उसके बेसिस पे थोड़े बहुत साइट्स मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा, बट मैं चाहता हूँ कि आप ये करें। तो हड़प्पन एक्सकेवेशंस का एक मैंने यहाँ पे ओपन किया था पेजेस, तो ये, अ, हड़प्पन ये फोटोज जैसे कि आप देख सकते हो, हर एक फोटो तो हम एग्जैक्टली देख नहीं पाएंगे, बट आपको ये समझना है कि ये अलग-अलग आपको यहाँ पे देखिए बीड्स वगैरह है जो वहाँ पे बनते थे, ये कुछ एक्सकेवेशन कर रहे हैं वहाँ पे, तो वो उन्होंने फोटोज है साथ में। सो ये सारे बहुत ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल फोटोज हैं एंड बहुत डिटेल पूरा ये आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा, देखिए एक्सकेवेशन कर रहे हैं, कैसे करते हैं एक्सकेवेशन, ज़रा वो देखिए। उसके बाद तो हम फोटोज देखेंगे पूरा एक्सकेवेशन हो जाने के बाद। देखिए ये धरती के अंदर हमें मिला हुआ पूरा एक्सकेवेशन करना मतलब पागल की तरह आप सिंपली, अ, अपना ये बुलडोजर लेके आप चढ़ा नहीं सकते, उधर खुदाई नहीं चालू कर सकते, आपको बहुत ही केयरफुली करना है क्योंकि आप ओरिजिनल चीज़ को तोड़ ना दो। तो ये एक्सकेवेशन का एक ये है, हड़प्पन माउंट, अ, ये है पीरियड 2008 टू 800 टू 2600। सो यहाँ पर भट्टी मिली थी, ये, अ, ईंट की भट्टी का यहाँ पे और इनको मिला था एक्सकेवेशन करने पे। So as I told you, ये साइट आप जरूर चेकआउट करेगा, W W dot Harappa dot com site. Okay, बहुत कुछ है यहाँ पे डिटेल में देखने को। Okay, let's move to the chapter again. So हमारा एक यहाँ पे भी मैप दिया हुआ है, देखिए पूरा इतना एरिया जो है महाराष्ट्र से अफगानिस्तान एंड मकरा Makran Makran coast that is in Pakistan, Makran coast से लेके हरियाणा, इतना पूरा जो ये पूरा एरिया है, ये पूरा हड़प्पन सिविलाइजेशन आता है। जो रेड बाउंड्री है, I don't know if you can see this red boundary जो है पूरा उन्होंने एक तरह से किया, वो इंटरनेशनल बाउंड्री है आज की, लेकिन पहले ये पूरा एक एक था। ओके, एंड उसी में आप जो साइट्स देख रहे हो, this are the sites, let me mark it for you guys थोड़ा सा, these are the sites, ये सारे साइट्स है अलग अलग, this are the sites, this are the sites. ये देखिए RAKHIGARHI जो हम पढ़ने वाले आज, ये रही KALIBANGAN, ये रहा मेन HARAPPA, HARAPPA ये सबसे पहले मिला था हमें। देखिए रवि रिवर, रवि, ओके, सो ये इंदस जो आगे जाके इंदस रिवर ही कहा जाता है, उसकी ट्रिब्यूटरीज अलग अलग है और मर्ज होती है सारी झीलम वगैरह। सो ये इसीलिए इंडस वैली सिविलाइजेशन। सो DHOLAVIRA, ये रहा DHOLAVIRA, इसके बारे में भी हम देखने वाले, LOTHAL अगेन इन गुजरात। सो ये कुछ मेन सिटीज है जिसके बारे में अभी हम देखने वाले हैं। Okay, let's let's see that, let's read that. Next city है MOHANJODARO. MOHANJODARO के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी नाम बताया, MOHANJODARO is mount of the dead. तो again let me show you that site, MOHANJODARO. This is MOHANJODARO का साइट जो मिला हुआ है, बहुत ही ब्यूटीफुल। देखिए यहीं पे लिखा हुआ है MOHANJODARO और माउंट ऑफ द डेड, यहाँ जहाँ पे हमें बहुत सारे डेड मिले थे और उनको गाड़ा गया था, तो mound of the dead. Ancient Indus Valley civilization flourished between 2600 to 1900 before Common Era. The site was discovered in 1920s, lies in the Pakistan Sindh province. तो ये भी अगेन आप फोटोज देख सकते हो बहुत प्यारे प्यारे। So I am gonna show you few photos actually. ये एक्चुअल uh, में साइट कुछ ऐसी दिखती है। ये पूरा धरती के नीचे था, इसको हमने एक्सकेवेट किया हुआ है खोद खोद के। ये पूरा I don't know ये आपको इंटरेस्टिंग लग रहा होगा कि नहीं, क्योंकि ये ऐसे देख के आप बोलोगे अरे ये क्या सिविलाइजेशन होगी, बट आप समझिए ज़रा उस ज़माने में इतना बेटर तरीके से ये सारी चीज़ें होना बहुत बड़ी बात थी। सो ये टूटी फूटी चीज़ें जो हमें मिली है ये हमारे प्रूफ है उस टाइम के। और let me show you few photos more. Great bath का फोटो मैं दिखाता हूँ, great bath, granaries and great bath का फोटो है यहाँ पे। सो वो फोटो यहाँ पे देखिए। So this is like you know एक ये बीच का ग्रेनरी है और ग्रेट बाथ उसके बाद ही है जो थोड़ा क्लोजअप है। So let's see that, this is a great bath. यहाँ पे पानी हुआ करता था और ये स्टेप्स है पानी में उतरने के लिए, स्विमिंग पूल बेसिकली एक तरह से आप कह सकते हो। सो ये कुछ प्यारे प्यारे फोटोज है, ये वो स्टेप्स है जो अंदर से अब फोटो है, ग्रेट बाथ का अंदर से फोटो, हम अंदर खड़े हैं अब, तो ये स्टेप से नीचे आ सकते हो आप यहाँ पे। सो ये कुछ you know like आपको अगर इंटरेस्टिंग लगे तो ये आप साइट चेकआउट करिएगा एंड ये सारी चीज़ें देखिएगा, बहुत ही ब्यूटीफुल।
Actual sites, actual proof. Drainage देखिए कितने बड़े बड़े ड्रेनेज, मैंने आपको बताया था ड्रेनेज इतने बड़े इंसान अंदर जा सकता है, इतने बड़े, looking out from inside the drain, इतने बड़े बड़े। ये ग्रेट बाथ से ड्रेनेज सिस्टम बना हुआ है, वो है यहाँ पे। पानी कैसे एग्जिट होगा, गंदा पानी, ये पूरा। सो, ये बहुत अच्छा साइट है, आप इसको चेकआउट करिएगा एंड, uh, uh, देखिएगा, that's it. ये देखिए, हाँ ये थोड़ा सा देखिए वेल वगैरह बना हुआ, सो ये एक वेल जैसा बना हुआ जिसमें पानी जमा होता होगा। तो ये सारा हमें मिला हुआ है। These are the you know the proofs, these are the evidence, अलग अलग। एंड ब्रिक्स आप देख सकते हो, हर जगह पूरा ब्रिक्स का काम है एंड हर जगह सेम ब्रिक्स वगैरह था। तो ये सारे प्रूफ है और ये सारी चीज़ें हमें मिली थी। ये स्ट्रीट, एक स्ट्रीट का देखिए, यहाँ पे एक रूम था जहाँ पे बहुत सारे स्केलेटन्स मिले थे हमें। ये एक कॉर्नर वाला रूम है शायद से वो, और ये मेन स्ट्रीट थी, फर्स्ट स्ट्रीट है ये, ये जो आप देख सकते हो, this is the first street जो वहाँ पे थी। So that is it. Let's go to the actual, यहाँ पे भी उन्होंने फोटो दिया, देखो multi roomed house at Mohenjodaro, यही फोटो है वहाँ पे साइट पे। So Mohenjodaro, the excavations at Mohenjodaro by Rakhaldas Banerjee begin in 1921 to 22। तो ऑलमोस्ट जब Harappa हुआ उसके बाद हमने ये चालू किया था Mohanjodaro, करीब वहाँ से 500 के दूरी पे, 500 किलोमीटर की दूरी पे शायद से। He concluded because of the similarity between the seals, तो देखिए सील्स उनको सेम मिले, and other artifacts that the ancient, ancient civilization of Mesopotamian and Harappan had cultural ties with each other. तो ये उनको मेसोपोटामिया से भी हमको पता है ट्रेड होते थे, राइट, इंटरनेशनल ट्रेड होता था मेसोपोटे-, मेसोपोटामिया और Harappa के बीच में। तो ये हमें क्रॉस सील्स मिले थे एंड वहाँ पे आर्टिफैक्ट्स जो मिले थे अलग-अलग, उसके बेस्ड पे हमने ये कंक्लूड किया हुआ था कि Mohanjodaro भी उसी जमाने का, लाइक वही टाइम का, वही पीरियड का एक सिटी है। In 1923 to 24, to gather more information about Mohenjodaro, Madhav Swarup Vats, Kashinath Narayan Dikshit, Ernest Mackay and others conducted further excavation under Sir John Marshall's direction. तो अब ये अगेन आर्कियोलॉजिकल सर्वे के अलग-अलग नेक्स्ट नेक्स्ट डायरेक्टर जनरल आते रहे। तो जॉन मार्शल जो, अ, डायरेक्टर थे उस टाइम के, उनके अंडर ये आर्कियोलॉजिस्ट अलग-अलग जिनके नाम हमने अभी पढ़े, वो लोग ने एक्सकेवेशन चालू किया। During this excavations various artifacts, houses, public monuments were unearthed. Unearthed यानी कि वो अर्थ के अंदर समाई हुई थी, वो हमने खोद के निकाली, unearthed. Mohenjodaro was built on the banks of river Sindhu in this, जिसे कहा जाता है, in Pakistan district. It was not possible to reach the bottom layer during the excavations because of the high levels of groundwater. Since river के बाजू में ही है Mohanjodaro और रिवर का पानी ग्राउंड वाटर में होता है, तो इसको हमने ज्यादा, सिटी को हमने ज्यादा डीपली नहीं खोद के देखा, वरना ग्राउंड लेवल वाटर डिस्टर्ब हो सकता है। However, it is likely that a Neolithic settlement contemporary to one at Mehrgarh existed there. लेकिन ये हम मानते हैं कि वो टाइम पे वहां पे नियोलिथिक, इसके पहले नियोलिथिक सेटलमेंट वहां पे जरूर रहा होगा। Okay, area wise Mohenjodaro is the biggest city among those discovered in Pakistan so far. तो अगर सिर्फ पाकिस्तान में अगर Harappa सिविलाइजेशन की साइट्स की बात करें तो सबसे बड़ा साइट हमें जो मिला है वो है Mohenjodaro. It was thought that the city was divided into two fortified sections, namely Citadel and the lower town. However, there was additional section of the market. In this section were found various workshops, kilns of the baking pottery and beads. तो यहाँ पर भी पहले माना जाता था कि सिर्फ दो पार्टीशन मिले हैं, लेकिन हमें बाद में पता पड़ा there is also a third partition जहां पे मार्केट था, वर्कशॉप्स थे, जहां पे लोग काम कर रहे, पॉटरी बना रहे, बेच रहे, ये सारा काम कर रहे हैं। ओके, बीड्स बना रहे, बेच रहे, तो ये सारा काम कर रहे हैं। The remains at Mohenjodaro were considerably intact, काफी अच्छी तरह से मेंटेन थे, इंटैक्ट में थे। So the glory of the city was revealed in the way of the houses, majestic buildings, wide streets. तो देखिए सारे फीचर्स कॉमन अगेन आ गए, बड़े-बड़े घर, अच्छे अच्छे स्ट्रीट्स थे। Thus the evidence of the impressive town planning and the public administration characteristics of the Harappan civilization came into light. और यही से हमें पता पड़ा ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हम कहाँ देख चुके हैं, हड़प्पन सिविलाइजेशन के अंदर, यानी ये दोनों एक ही टाइम की बात हो गई। The town planning of Harappan cities can be easily compared with the town planning of the modern cities like, uh, Chandigarh. तो आज के जमाने का अगर कंपैरिजन करें तो चंडीगढ़ वगैरह जो सिटीज भी है उसी तरह से बनी हुई है। आपको अच्छे खासे, अ, पैरेलल स्ट्रीट्स देखने मिलेंगे, 90 डिग्री पे कट है। इनफैक्ट हर सिटी में आपको कहीं ना कहीं आपको देखने मिलेगा, हर टाउन में आपको देखने मिलेगा ये चीज कि every street is, uh, you know they try to make it parallel to other street. आप एक जगह से जाओगे दूसरी जगह से आप फिर से मिल सकते हो आपस में। तो ये टाउन प्लानिंग उसे कहा, कहा जाता है। Considering the economic and the human resources required for the creation of a pre-planned city like Mohenjo-daro, it is obvious that it was created to serve a distinctive purpose. तो ये आप कह रहे हैं कि जिस लेवल पे ये चीज बनी थी, जिस लेवल पे ये चीज बनी थी, उससे ये साबित होता है कि ये चीज ऐसे ही नहीं बनी थी कि ये टाइम बीइंग सेटलमेंट है, ये एक काम के लिए बनी थी। तो ये काम क्या होगा, तो सीधी सी बात है ये रिवर के बाजू में है, ये दूसरे सिटीज जो छोटे-छोटे और साइट्स हड़प्पन साइट्स है उसके पास में है, तो ये सबका मेन सेंटर हुआ रहेगा जहां पे दूसरे आसपास के गांव के लोग, सिटीज होते हैं गांव होते हैं, राइट, तो आसपास के अलग-अलग साइट्स के लोग जो मोहनजोदारो में आएंगे वहां पे अपना ट्रेड करेंगे। मोहनजोदारो से मेन सिटी से Harappa सिविलाइजेशन, Harappa सिटी में, Harappa सिटी में सारा माल जाएगा, वहां से दूसरे कोई साइट आसपास के साइट में जाएगा। तो ये सब एक, एक आपको समझना है सिस्टम वो बताने की कोशिश कर रहे हैं।
इकोनॉमिक लेवल पे। नेक्स्ट सिटी है KaliBangan. KaliBangan मैंने आपको जैसे नाम ऑलरेडी कहा, KaliBangan यानी कि it black bangle इसका मीनिंग होता है। The site of Kalibangan is, is two thousand, is 205 kilometres away from Bikaner. तो ये राजस्थान में पड़ता है, बीकानेर राजस्थान में है, आपको पता होगा, वहां से 205 किलोमीटर्स की दूरी पर है। It is located in Hanumangarh district of Rajasthan. It was one of the important urban centers of Harappan civilization. तो ये भी एक सेंटर था, जैसे कि मैंने कहा MOHANJODARO भी एक सेंटर का काम करता होगा, वैसे ये भी एक इंपॉर्टेंट सेंटर था। Situated on the banks of the river Ghaggar. तो यहाँ पे कौन सी रिवर है? घाघर रिवर है। एलपी टेस, टेसिटोर, ये भी अगेन नाम है इटालियन लिंग्विस्टिक का, उन्होंने यहाँ पे विजिट किया था और उन्होंने इस, इस जगह की, अ, स्टडी की थी। He had reported that Kalibangan is an ancient site and it could be prehistoric. It was confirmed to be a Harappan city only after excavation began there in 1960. तो जो ये इटालियन लिंग्विस्टिक थे उन्होंने वहां पे ऐसे ही अपनी स्टडी के लिए गए थे, उन्होंने कहा था कि ये साइट प्री हिस्टोरिक हो सकती है वगैरह वगैरह, यानी बहुत पुरानी हो सकती है। लेकिन ये 1960 में कंफर्म हो चुका था कि ये उतनी पुरानी भी नहीं है, लेकिन ये हरप्पन सिविलाइजेशन के टाइम की एक सिटी है। It was concluded, it was conducted under the direction of Brijbasi Lal, the then Director General of Archaeological Survey of India, and Balkrishna Thapar. तो ये 1960 में अब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के जनरल, जनरल, अ, कौन थे? बृजबासी लाल थे और उनके साथ बालकृष्ण थापर थे, उनके अंडर ये वहां पे एक्सकेवेशंस किया गया था। At Kalibangan, two settlements, one of the mature Harappan period and other of the early Harappan period were found. तो यहाँ पे हमें जो एविडेंस मिले उसके बेस पे हम बोल सकते हैं यहाँ पे अर्ली, अर्ली हरप्पन पीरियड और मैच्योर हरप्पन पीरियड देखने मिलता है। Kalibangan was a small city compared to Harappa and Mohenjodaro. अगर MOHANJODARO और इससे कंपेयर करें तो ये काफी छोटा था। The division of the city into citadel and lower town was found here also. यहाँ पे भी दो डिवीजन मिला, सिटाडेल एंड लोअर टाउन। एक अपर वाला पार्ट पूरा जहाँ पे ट्रेडर्स एंड मेन बड़े-बड़े जो नोबल्स है वो लोग रहते हैं, और दूसरा एक लोअर टाउन जहाँ पे मार्केट है, वर्कर्स रहते होंगे, दूसरे दूसरे वर्कशॉप्स है उनके। The site of Kalibangan is important for two things. The first is plowed field of early Harappan period. तो यहाँ पे प्लॉइंग फील्ड का हमें एविडेंस मिला है जो हमें बताता है कि ये हर अर्ली हरप्पन पीरियड का है। And this field is dated to about 2800 before common era. और वहां की हमने डेटिंग निकाली है तो वो 2800 बिफोर कॉमन एरा होता है। The furrow marks in this ancient field are similar to the furrows of modern fields in the surrounding area. The other thing is the series of 6 to 7 fire altars in the citadel. Evidence of fire altars inside the house of common people has also been unearthed. Apart from this, there was house with series of fire altars outside the fortification wall. तो अब ये यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट बातें इस जगह की क्या है, हमें फील्ड जो है, जो एग्रीकल्चर फील्ड जो है, वहां पे फुरो मार्क्स, फुरो मार्क्स यानी जो खुदाई करते वक्त जो मार्किंग आता है वो चीज हमें मिली थी जो हमें बताती है कि ये अर्ली हड़प्पन पीरियड थी। दूसरा, हमें यहाँ पे फायर एल्टर्स यानी जहाँ पे आग जलाने का अलग से एक जगह होता है, तो वो चीज हमने सिटाडेल में देखी थी। बहुत सारे हमने अलग-अलग घरों में, लोगों के घरों में एक अलग से जगह देखी थी जहां पे लोगों के लिए अलग से आग जलाने के लिए है। ये माना जाता है कि ये वो लोग अपनी फायर वर्शिप करते थे, वो लोग, आ, उसे पूजा करने के हिसाब से वो जगह बनाई गई थी, ऐसा माना जाता है। Some of them contain animal bones, और कुछ उसमें एनिमल बोन्स थे। According to some archaeologist this might be indicative of fire worship, तो उसे बलि चढ़ा दिया या उस हिसाब से वहां पे वो था। ओके, ऐसा इनका मानना है KALIBANGAN के बारे में। ओके, सो, uh, let's see, वो भी, uh, शायद से मैंने साइट पे देखा था KALIBANGAN। सो ये LOTHAL है, ये DHOLAVIRA है, KALIBANGAN भी था यहाँ पे, I guess हमें सर्च करना पड़ेगा। सो आप ये खुद ही देख लीजिएगा थोड़ा सा ये साइट www.harappan.com, जहां पे आपको सारी you know अलग-अलग साइट्स के बारे में पता मिलेगा। Let's move on to the next site, LOTHAL. LOTHAL के बारे में अभी जब हम देख रहे थे, LOTHAL यहाँ पे देख लेते पहले, वॉक थ्रू LOTHAL। तो ये वो साइट है। अगेन you can see यहाँ पे ancient site of Indus and Gujarat में है ये, एंड फ्लोरिस्ट, काफी फ्लोरिस्ट हुई थी। And, uh, uh, let's see some photos. So ये माना जाता है यहाँ पे पानी से लोग ट्रेड वगैरह करते थे, डॉकयार्ड वगैरह था। तो डॉकयार्ड बेसिकली वो होता है जहाँ पे शिप्स वगैरह आ रही है। तो ये डॉकयार्ड है, खाली है। आप बोलेंगे अरे डॉकयार्ड ऐसा दिख रहा है, बट बारिश के बाद या पानी जब था इसमें तो ये कुछ ऐसा दिखता था जो अभी दिख रहा है, पानी भरा हुआ पूरा। सो ये सारे कुछ प्रूफ है, ये सारे लाइक एविडेंस है तो कि यहाँ पे इन्होंने ये किया हुआ। फिर ये वेयर हाउसेस मिले हैं अलग अलग, फिर, uh, वेयर हाउस एट LOTHAL। फिर ये पूरा देखिए ड्रेनेज सिस्टम जैसा पूरा निकला हुआ है, पानी के लिए निकले हैं, स्टेप्स है एक तरफ से, ये पूरा बनाया हुआ। So upper town lower town ये सब बता रहे हैं। फिर ये अलग-अलग वेल्स और पॉट फर्नेंस, यानी इसके अंदर, आ, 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 पकाने के लिए, जैसे हमने भट्टी देखते हैं जिसके अंदर रोटी, तंदूरी रोटी बनती है, तो कैसा होता है वो भट्टी का, तो ये कुछ वैसा था जहाँ पे माना जाता है ये लोग किचन, ये किचन होगा करके, और यहाँ पे वो लोग पकाते थे। तो ये अपर तरफ की भट्टी और अंदर ग्राउंड के अंदर खुदी हुई भट्टी, ऐसे दो तरह की भट्टियां मिली थी। So this is a kitchen at the upper town with pot furnace, LOTHAL pot furnace. तो अगेन यहाँ पे एक पॉट फर्नेस आपको दिख रहा है ये।
कुकिंग ब्लॉक्स, अलग-अलग कुकिंग ब्लॉक्स देख रहे हैं, यहाँ पे लोग कुकिंग करते होंगे करके। So these are some basically photos आप देख सकते हो। ये, ये देखिए ड्रेनेज सिस्टम के लिए बना हुआ पूरा। So again I would like simply tell you कि आप लोग उसे और देखिए खुद से photos. Let's move on. The center of Harappan civilization at Lothal was situated near the Gulf of Kutch in Gujarat, 80 kilometers away from Ahmedabad. आज की तारीख में 80 किलोमीटर्स दूर जो है Gulf of Kutch area Ahmedabad से, वहां पर आपको लोथल साइट मिलती है। It is known for the remains of Harappan dock. तो ये डॉक्स हमने डॉकयार्ड देख लिया ऑलरेडी, मैंने आपको डॉकयार्ड बता दिया। Lothal was excavated from 55 to 60, तो ये 55 टू 60 के बीच में ये एक्सकेवेट हुआ था under the supervision of S R Rao. ये सारे नाम अलग-अलग आपको याद रखने हैं, कौन एक्सकेवेटर था, कौन उसके अंडर, किसके अंडर काम किसने किया था। The citadel and the lower town at the Lothal do not have separate fortification walls. तो यहाँ पर सेपरेट फोर्टिफिकेशन नहीं है जो हमने हर जगह फोर्टिफिकेशन देखा था। Rather they are surrounded by a single fortification wall. तो यहाँ पे सिंगल फोर्टिफिकेशन यानी एक ही वॉल से वो सिंपल अलग किए गए हैं, अलग-अलग दो वॉल्स नहीं है, एक ही वॉल है। तो इधर सिटाडेल, इधर लोअर टाउन, ऐसा। Okay, Lothal was established on the banks of river Bhogavo, Bhogao, Bhogavo river है वहां पे। The presence of platforms built for stalls, warehouse, warehouse का फोटो हमने देखा, warehouse and the dock confirm that Lothal was an important Harappan port and trading center. तो इससे प्रूफ होता है ये अच्छा खासा पोर्ट था और ये ट्रेडिंग सेंटर था। यहाँ पे अलग-अलग जगह से, अ, MOHANJODARO से, HARAPPA से, अ, DHOLAVIRA से, अलग-अलग आपस में लोग का ट्रेडिंग चलता था। Is an important example of engineering excellence of ancient people. तो लोथल का जो आर्किटेक्चर है वो बहुत ही एग्जाम्पल है, बहुत ही एक्सेलेंट आर्किटेक्चर वर्क का एग्जाम्पल है एंशिएंट पीपल का, हमारे पूर्वजों का। At present Lothal is away from the sea. आज की तारीख में वो दूर हो चुका है क्योंकि सी का, अ, जो रिवर का जो ट्रैक है वो चेंज होते रहता है। However, in the ancient times Lothal was in delta region of the Gulf of Kutch, लेकिन तब के टाइम पे वो डेल्टा रीजन में पड़ता था। It is clear that Harappan settlers of Lothal had a good knowledge of high and low tides and accordingly the rising and receding patterns of Bhoga waters. तो ये तो क्लियर है वहां की साइट्स वगैरह देख के कि उनको अच्छा खासा नॉलेज था कब पानी हाई टाइड होता है, लो टाइड होता है, ये सारा नॉलेज था। उस हिसाब से उन्होंने अपना कंस्ट्रक्शन वगैरह किया था। The dock was built to facilitate the entry of boats during the high tides and their, their exit during the low tides. तो वो कैसे हमें पता पड़ा, तो वो जो डॉक हमने देखा, डॉकयार्ड देखा, वो इस तरह से बना था, जब हाई टाइड होगा तो वो अंदर आ जाएगा, शिप डॉकयार्ड में आ जाएगी, और लो टाइड होगा तो शिप अब उधर अटक जाएगी। हमने देखा चारों तरफ से, चारों तरफ से वॉल हो जाएगी तो वो शिप उधर ही रह जाएगी। सो ये सिस्टम बना था। तो हाई टाइड लो टाइड दिन में होता ही है, तो ये उनका सिस्टम था कि कैसे वो हाँ डॉक्स पे माल उतारेंगे वगैरह वगैरह।
Once the boat entered the dock, the water was drained out through a sluice gate into a canal. तो एक बार जो जब डॉक में आ गया, एक बार वो शिप आ गया, बाकी जब वो अब पानी कम हो रहा तो एक तरफ से गेट होता था। Gate is something, sluice gate वो होता है जो पानी को हम रोक के रखा था, उसने खोल दिया, पानी वहां से एग्जिट हो गया। तो इस तरह से हमको डॉक्स में शिप्स मिल जाएगी, जो जहां पे अब वो मेन सी या रिवर से बाहर है, अब वहां से हम लोग माल वगैरह उतार सकते हैं। Then Uh, sluice gate of big bricks was built to reduce the water levels in the dock as and when required. Then the repair work of the boats was completed and with the rise of water the boats could sail back. तो यहाँ पर अब बोट्स बनाने की भी बात हो रही, डॉक्स पे बोट्स बनती भी है, राइट। तो ये वहां पर पूरा सिस्टम उन्होंने बताया कि कैसे हमने शिप को लिया डॉक पे, उसको रिपेयर वगैरह करना किया, माल वगैरह भरना भरा और वापस से वो हमने सेल करने छोड़ दिया। नेक्स्ट साइट है ढोलावीरा। ढोलावीरा साइट भी है यहाँ पे। Let's see Dholavira के थोड़े फोटोज वगैरह। This is Dholavira. Dholavira symbols, Dholavira में हमें सिम्बॉल्स मिले थे, तो राइटिंग, राइटिंग के अनुसार देखिए माना जाता है। Let's see this, ये सिंबल मिला था। तो देखिए टेन लेटर का सिंबल है जिसमें रिपीट हो रहा है, पैटर्न रिपीट हो रहा है। तो ये कुछ तो उनने अपनी भाषा में जो उनको समझती होगी वो हिसाब से कुछ साइन बोर्ड ये बहुत जगह पे ढोलावीरा में अलग-अलग जगहों पे मिला था। तो ये माना जाता है कि बहुत अच्छा कुछ उनका लाइक साइन सिंबल सब कुछ रेडी था। और कुछ फोटोज देखते हैं ढोलावीरा से मिले हुए। वहाँ पे लाइमस्टोन पिलर का, अ, साइट्स है, फिर अच्छा खासा स्लैब्स वगैरह। ये एक आपको दिखाना था। ये देखिए रेक्टेंगुलर स्लैब, इसके अंदर ये पूरा जो रॉक का बना हुआ है, इसके अंदर अब वो, अ, जैसे लेगो, लेगो फिट हो जाता है, एक के ऊपर एक आप लगा सकते हो, अटैच कर सकते हो। तो ये वैसा सिस्टम का उनका, अ, इंजीनियरिंग है, आर्किटेक्चर है कि आप इसके अंदर चीजें ऐसे अटक जाएगी, नेक्स्ट वाला जो रॉक होगा वो अटक जाएगा, दोनों एक दूसरे के ऊपर खड़े रह सकते, एक के ऊपर एक ऐसा। तो ये आपको एक थोड़ा मुझे बताना था। दूसरा और ढोलावीरा के फोटोज कुछ, ये एक वाटर, वाटर ड्रेन देखिए कितना बड़ा था, जो अलग-अलग हमने देखा ही है कि वाटर ड्रेन्स थे हर जगह पे। तो ये भी अगेन ड्रेनेज सिस्टम का फोटो है बीच में से। बहुत सारे फोटोज हैं ऐसे, आप देख सकते हो काफ़ी। ये देखिए पूरा, अ, अ, यहाँ पे रिजर्वॉयर, ढोलावीरा का रिजर्वॉयर, काफ़ी लार्ज रिजर्वॉयर, पानी यहाँ पे स्टोर होता था और उसे यूज़ करते थे। काफ़ी डिटेल वगैरह मेंशन्ड है, थर्टी स्टेप्स है यहाँ पे दोनों तरफ वगैरह वगैरह। नॉर्थ गेट, तो अलग-अलग गेट्स, सिटी है तो अलग-अलग गेट होगा, नॉर्थ साइड साउथ साइड ऐसे गेट्स हैं। तो नॉर्थ गेट्स, वेस्ट गेट, तो ये वेस्ट गेट है, काफ़ी बड़ा एरिया है पूरा।
सो, आप ये खुद से देख सकते हो बाद में। Let's move on to the chapter. ये ईस्टर्न गेट है। So let's read Dholavira. Dholavira was discovered by JP Joshi, the Director General of Archaeological Survey of India. तो उस टाइम पे अगेन धोलावीरा जब हुआ था, आ, उन्होंने एक्सकेवेशन करना स्टार्ट किया था, तो वो, वो टाइम पे डायरेक्टर जनरल जेपी जोशी थे। Site is in Khadir Bhet, Khadir Bhet in Gujarat, Kutch district. Excavation at the site were started by R S Bisht. तो आर एस बिष्ट ने चालू किया था, आर्कियोलॉजिस्ट थे वो, 1990 में चालू हुआ था। Among the excavated Harappan, uh, sites, extent wise, अगर एक्सटेंट की बात करें कितना लंबाई है, Dholavira is the fifth largest city, fifth largest city आता है। Its town planning is somewhat different compare to other Harappan cities. इसका टाउन प्लानिंग थोड़ा अलग है। ये वाटर टैंक का फोटो यहाँ पे भी दिया हुआ है, हमने भी देखा ये photo. And early Harappan settlement was discovered at Dholavira. यहाँ पे भी हमें अर्ली हड़प्पन सेटलमेंट मिला। There was a protective wall build around it by using mud bricks, unbaked bricks. तो दो तरह के ब्रिक्स हम यूज करते हैं, मड ब्रिक्स यानी अनबेक्ड, बेक यानी कि हम उसको बेक करके स्ट्रॉन्ग बनाना सीख गए थे, ब्रिक्स बनाना सीख गए थे, तो बेक्ड ब्रिक्स अलग होते हैं। And dressed stones, the layers about this settlement had the Harappan city of mature. तो अब एक के ऊपर ही एक वो पुरानी साइट पे ही वो आगे कंस्ट्रक्शन कर दिए। जैसे हम लोग आप अब देखते रहेंगे, आपने कच्चा रोड होता है, कच्चे रोड के ऊपर ही पक्का रोड बनता है, राइट। आगे फिर से रोड कंस्ट्रक्शन होता है तो उसी के ऊपर रोड बनता है। तो हम लोग हमेशा लेयर वाइज अप होते जाते हैं। तो यहाँ पर हमें वो मिला हुआ है proof. The it was surrounded by an outer fortification wall. The settlement within the outer fortification was divided into four sections. तो यहाँ पे चार सेक्शन मिले थे और एक पूरा एक आउटर फोर्टिफिकेशन वॉल था पूरा। Citadel, the adjacent section reserved for high officials, lower town, uh, these three sections had walls. तो ये तीन सेक्शंस के वॉल्स थे। सिटाडेल तो जो हायर सेक्शन है उसके आसपास रहने वाला जो ऑफिशियल्स लोग का रिजर्व्ड एरिया है, और फिर लोअर टाउन, ये वॉल वाला पूरा फोर्टिफाइड एरिया। फिर फोर्थ वाला था, the fourth section inside the outer fortification did not have any additional separating wall. तो जो बाहर एक एरिया सबसे पड़ जाता है आउटर फोर्टिफिकेशन के पास का, वहां पे कोई अलग से इनके लिए कोई सेपरेटिंग वॉल नहीं थी। This fourth section was perhaps meant for workers, और ये माना जाता है वो वर्कर्स के लिए होगा। A dam of baked bricks and stone was built to obstruct the water for two streams which flowed near the closed city, and the water was diverted to canals and lakes. This was the most ancient system of water management. तो मैंने आपको ड्रेनेज सिस्टम बताया, तो पानी एक जगह से दूसरी जगह लेके जाने भी कैनाल सिस्टम भी वर्क करता है, राइट। तो ये हमें वहां पे देखने मिला था कि बेक्ड ब्रिक्स का उन्होंने, अ, सिस्टम बना के रखा था, डैम बना के रखा था, जो एक जो मेन स्ट्रीम से पानी जा रहा है, रिवर से पानी जा रहा है, वहां से वो अपनी तरफ जहां यूज हो रहा है वहां पे वो लेके आ रहे हैं कैनाल सिस्टम के थ्रू। और ये पुराने जमाने के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन वाटर मैनेजमेंट सिस्टम है।
आखिरी सिटी मेरे ख्याल से हम देखने वाले हैं रखी गरही, रखी, रखी गरही जो हरियाणा में पड़ता है। The Hisar district of Haryana is situated the site of Rakhigarhi, a Harappan city. It was a distance of 150 kilometers from Delhi. It is located on the banks of Chautang. तो ये चौटांग रिवर के बैंक्स में आती है। Rakhigarhi is the largest Harappan site among all the sites from India, Pakistan. तो सबसे बड़ी साइट अगर कोई है तो वो रखीगढ़ी साइट है, जितनी भी हमें हड़प्पन साइट्स मिली है उसमें से। Its total area is more than 350 hectares. The excavations of Rakhigarhi started in the 1963. It continued in the nineteen seventy, 1997 to 2000. तो ये चालू हुआ था 63 में और ये कंटिन्यू होता गया 2000 तक में कंटिन्यू होता गया। Later Doctor Vasant Shinde of the Deccan College Pune also conducted excavation at the site, और बाद में भी उस पर एक्सकेवेशंस होती रही। At Rakhigarhi all characteristics of the Harappan cities were present. सारे कैरेक्टरिस्टिक्स थे, यानी वहां पे भी सिटाडेल था, वहां पे भी पार्टीशन था, वहां पे भी फोर्टिफिकेशन था, ये सब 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 कुछ हमें सील्स थे, सब कुछ हमें मिला। It was the main center of Harappan civilization in the eastern region. East region में सबसे मेन सेंटर ये माना जाता था। At this site two evidence of fire altars like Kalibangan has been found. यहाँ पर भी फायर अल्टर हमें मिले थे। Indeed, cemeteries were found at various other Harappan sites, but the human skeleton remains from where there were not studied to analyze the hereditary characteristics of the population. तो हमें आ, सीधी सी बात है, सिमेट्री, सेमेट्रीज, सेमेट्रीज भी मिली थी, that is जहाँ पे हम किसी मरे, जो मर जाने पे हम गाड़ते हैं उसे सेमेट्री कहा जाता है। सो, वहां से हमें ह्यूमन स्केलेटन्स भी मिले थे, लेकिन हमने उसके ऊपर कुछ हेरिडिटरी कैरेक्टरिस्टिक चेकअप नहीं किया हुआ है। However, the human bones from Rakhigarhi uh, were subjected to genetic analysis. Scientists believe that in due course it would provide satisfactory answers to the question of the origin of Harappan people. हालांकि हमने रखी, रखी गरही में जो हमें बोन्स मिले थे वहां पे जेनेटिक एनालिसिस किया हुआ है और आगे जाके हमें हड़प्पन पीपल का ओरिजिनलिटी पता पड़ जाएगा। Inter relationship between the cities and the villages. Now ये सिटीज के बारे में हमने पढ़ लिया। अब सिटीज और जो आसपास और जितने अलग-अलग गांव थे उनके बीच का क्या रिलेशन कैसा रहा होगा, ट्रेड रिलेशन ही होगा क्या, कैसे होगा, वो हम पढ़ेंगे। We have seen that Harappan cities arose as a result of the process of the development and expansion of the pre-Harappan settlements. The city people are dependent on the natural resources and villages in their vicinity in order to meet the needs of urban way of life and urban administration. तो ये सिंपल सी बात है, हमें पता है कि पहले तो कैसे वो नियोलिथिक से प्री हड़प्पन से और फिर हड़प्पन से सेटलमेंट बन गए, और इनका पूरा रहना सहना डिपेंड करता है आसपास के विलेजेस एंड आसपास के नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर। The raw material needed for Harappan industrial production included clay, various siliceous and semi-precious stones, metals, etcetera. The interrelation between the Harappan cities and villages was dependent on the mechanism of making available things like food grains and raw materials. तो इनके बीच का रिलेशन फूड ग्रेन्स और रॉ मटेरियल्स के ऊपर डिपेंड करता था कि कोई, कोई पर्टिकुलर विलेज में पर्टिकुलर फूड ग्रेन उगाया जा रहा है, कुछ पर्टिकुलर जगह पे, आ, कुछ बीड्स मिल रहे हैं या कुछ क्ले मिल रहा है, वो उन लोग आपस में ट्रेड वगैरह कर रहे हैं। तो ये उनका रिलेशन था, that is called the inter relationship between them. Not that all the pre-Harappan settlements were transformed into cities and towns, some of them did not change notably. तो ऐसा ये भी नहीं है कि हर एक pre-Harappan settlement Harappan settlement में कन्वर्ट हो चुका था और सिटीज बन चुके थे, कुछ विलेज विलेज ही रहे थे, ऐसा वो कह रहे हैं। Some of them did not change. There was a network of small town, small and big villages and camp sites of semi nomadic people which function to cater to the needs of major urban cities of Harappan civilization. तो बड़े-बड़े सिटीज है तो बड़े छोटे-छोटे गांव के वजह से उनका काम चलता है, वो वर्कर्स वहां से आते रहेंगे, ट्रेडर्स वहां से होते हैं। तो ये सब कुछ जो है, सब कुछ सिस्टम कैसे बना हुआ है वो यहाँ पे बात हो रही है। और सेमी नोमैडिक पीपल थे ये लोग, विलेज वगैरह जो ये लोग सब थे सेमी नोमैडिक पीपल थे, ये लोग सिटीज में कन्वर्ट नहीं हुए थे, वो लोग सिटी से जुड़े हुए थे with the help of trade. It included villages in remote regions as well. The best example of it in the Harappan settlement of Short, Shortugai in the Bada, Badakhshan province of Afghanistan. तो ये जगह कोई है अफगानिस्तान में, वो बेस्ट इसका एग्जाम्पल है। क्या है example, let's see that. This region is rich with the mines of lapis lazuli. तो ये आपको जो स्टोन दिख रहा है ब्लू कलर का, उसका नाम है लापिस ला, लापिस लाजुली। इसका प्रोनाउंसिएशन ऐसा ही होगा मेरे ख्याल से। There was a great demand of this semi-precious stone in Mesopotamia. तो मेसोपोटामिया में इस स्टोन की बहुत ज्यादा डिमांड थी, तो वो यहां से वहां जाता था। The Mesopotamian epics describe goddess Inanna's palace, the wall of which was embedded with the stone. तो मेसोपोटामिया में एक गॉडेस थी जिसका नाम इनाना था, उसके पैलेस में जितनी भी वॉल थी वहां पे ये स्टोन से उन्होंने डेकोरेशन किया था। The stone was a very important commodity in the Harappan trade with Mesopotamia. Mesopotamia के साथ ट्रेड में हमारा ये हड़प्पन का बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोन था। सो ये आपस में उनका ट्रेड का यहाँ पे बात हो गया, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बात हो गया, राइट। नेक्स्ट है प्रोडक्शन ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एडमिनिस्ट्रेशन। तो यही चीज अब अगेन फिर से डिटेल में हम देख रहे हैं। In early phase of agriculture making earthen pots and farming were the jobs of women. The pots fashioned by women were handmade. They were a digging stick for sowing the seeds. They used a digging stick for sowing the seeds. With these methods, women could manage production just enough to meet the family needs of most of the extended family. Surplus production was not possible with this method. तो अब कहा रहा है कि जब एग्रीकल्चर स्टार्ट हुआ तो एक विमेन काम करती थी ये सब, एंड विमेन जितना काम करती थी उस पर एक घर और एक घर के सारे मेंबर्स और थोड़े से एक्सटेंडेड मेंबर्स तक का खाना चल जाता था। उसके बाहर सरप्लस उससे ज्यादा वो नहीं कर पाते थे इस मेथड से। The use of bullocks as draft animals had begun in the early Harappan period. The use of wheel enabled speedy and mass production of pottery. Use of plows pulled by bullocks enhanced agriculture production. The clay replicas of plows was recovered from the Harappan site at the Banawali in Harappa. It became possible to obtain necessary commodities in exchange of agriculture produce. This was the beginning of barter system. तो एकदम सिंपल, एक जन सिर्फ काम कर रहा है फार्मर में फार्मिंग करने के लिए, तो उतना वो प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे। लेकिन जैसे ही हमने बुलक्स का एंड डिफरेंट अलग एनिमल्स का इस्तेमाल करना चालू कर दिया प्लॉइंग के लिए, खुदाई के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए, एक जगह से दूसरी जगह माल पहुँचाने के लिए, तो हमारा स्केल बढ़ गया, मास प्रोडक्शन हमारा हो गया हर चीज का। एंड हमें ये टॉय मिला था, रेप्लिका मिला था क्ले का बना हुआ बुलक कार्ट का, आपने पहले भी इमेजेस देख चुके हैं, अगेन ये आपको मैं दिखा रहा हूँ इमेजेस। तो ये सब प्रूफ है उस बात का कि हमने ये यूज करना चालू किया व्हील का एंड एवरीथिंग का। इट, uh, uh, क्या चीज है फिर बार्टर, इससे क्या चालू हो गया, बार्टर सिस्टम चालू हो गया। This was the beginning of barter system. The food grains were exchanged especially to obtain salt, metals, precious object. Salt, metal, precious object पाने के लिए food grains exchange किए जाते थे। During the mature Harappan period, the sphere of commodity exchange expanded and their import-export increased to the great extent. The internal and distant trade received momentum. Trade with distant places like Mesopotamia became regular. Trade with Mesopotamia had begun during the early Harappan times. The Akkadian Empire was founded in 2334 before Common Era by Emperor Sargon. During his reign, the Harappan trade with Mesopotamia flourished and the Harappan cities reached their peak. तो अब हम लोग मैच्योर की तरफ बढ़ गए। अब मैच्योर की तरफ बढ़ गए, हम लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने लग गए। हम लोग अपने जगह आपस में ही नहीं, हम लोग मेसोपोटामिया तक एक्सपोर्ट करने लग गए और वहाँ से रिलेशन हम पहले से ही था, अर्ली टाइम से ही था, लेकिन अब और बढ़ गया और बेटर हो गया। और जो किंग था एम्परर सारगांव वन जो था, जो अकेडियन, अकाडियन, अकाडियन एम्पायर उसका नाम था, अकाडियन एम्पायर जो उसका था, वो जब था मेसोपोटामिया में, तब हमारा काफी बहुत ज्यादा ट्रेड हुआ, जिससे हम बहुत, अब ट्रेड होगा तो पैसे आएगा, आप समझिए जरा लॉजिक समझिए। फ्लोरिश पीक टाइम वो इसीलिए है क्योंकि अब वो पैसा, पैसा, पैसा मतलब एक्चुअल मनी नहीं, बट ये ट्रेड हमारा जो हो रहा है उससे हम लोग वेल्दी होते जा रहे हैं। तो ये प्रोडक्शन चल रहा है, ट्रांसपोर्ट चल रहा है, एक्सपोर्ट चल रहा है, इंपोर्ट चल रहा है, आ, लोग कमा रहे हैं, खुश है, तो ये पीक मोमेंट माना जाता है उस जमाने का। One of the administrative records of Emperor Sargon describes the trade with distant places. It seems that the importance of trade by land routes passing through Iran, Central Asia had diminished in the mature Harappan period and the sea trade had become the preferred mode. तो ये एक रिकॉर्ड में पाया गया था, सारगांव जो एम्परर थे उनके रिकॉर्ड में पाया गया था कि पहले लैंड से जो ट्रेड था आना रूट्स था इनका, ईरान में से पास होके, सेंट्रल एशिया से पास होके मेसोपोटामिया तक पहुंचना, उसके अब वो बंद हो चुका था। उसके अलावा अब वो यूज करने लग गए थे, वाटर रूट्स यूज करने लग गए थे। The preferred mode Dilmun, Makan, Meluhha, ये अलग-अलग नाम है सी रूट्स के, was mentioned, are mentioned as three important centers on the sea routes. तो ये अलग-अलग सेंटर्स, अलग-अलग स्पॉट्स है, Dilmun, Makan and Meluhha. Dilmun is identified with Bahrain. तो आज के जमाने में ये कौन सा साइट होगा? तो दिलमुन, दिलमुन जो साइट है वो बारेन जो कंट्री है वो। Makan is the coastal region of Oman, Iran, Balochistan and Meluhha with the region of Harappan civilization. और मेलुहा के नाम से जाना जाता था हड़प्पन सिविलाइजेशन मेसोपोटामिया की तरफ से। Copper was available in the large amounts in Meluha. यहाँ पे कॉपर बहुत था। The name Meluha is supposed to have its origin in the red color of copper. तो कॉपर बहुत था और कॉपर का लाल कलर होता है, तो उसी के ऊपर माना जाता है कुछ नाम मेलुहा उससे आया हुआ है। The commodities exported from Meluha to Mesopotamia included copper, ivory objects, lapis lazuli, carnelian beads, textiles, timber, as well as monkeys and peacocks. The bodies of dead royalties in Egypt were wrapped in blue colored cloth. That is, indigo necessary for dyeing this cloth was exported by Harappan traders. Harappan traders are likely to have received wool, gold, silver in exchange of this commodity. तो Harappa के यहाँ पे बहुत सारी चीजें थी, copper, textiles, timber, timber is wood basically, monkeys, peacocks and indigo. ये तो है, ब्रिटिश भी हमारे लिए इंडिगो के लिए बहुत, uh, हमें त्रास देते थे इंडिगो उगाने के लिए, जिससे कलर बनता है, इंडिगो कलर, ब्लू कलर बनता है। तो ये सारा चीज हम हड़प्पन्स मेसोपोटामिया को देते थे, बदले में हमें मिलता था गोल्ड, सिल्वर, वूल, ये सारी चीजें हम एक्सचेंज करते थे। Harappan cities had a reserved section for industrial production. तो हमने देखा था कि हर एक जगह पे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का अलग से एक सेक्शन ही बना हुआ है हमारे यहाँ पे, citadel, lower town and the workers place, जहाँ पे सारी फैक्ट्रीज वगैरह सब कुछ बनी है, वर्कशॉप्स है। There were also exclusively industrial settlements. तो ये भी हमने देखा था कि वहीं पे काम करने वाले लोग वहीं अलग से रहते थे, तो that is called industrial settlements. Chanhudaro in Sindh was an important industrial town. तो उसी तरह से चनुदारा, छनुदारो, छनुदारो इसका प्रोनाउंसिएशन पता नहीं क्या होगा, सिंध में जो ये एक, अ, अ, जगह है वो एक इंडस्ट्रियल टाउन माना जाता था, मतलब वहां पे लोग सिर्फ काम के लिए रहते थे। It is apparent that outposts in Gujarat were specially established for the convenience of the trade. और ये भी एकदम, अ, कन्वीनियंट, अ, मतलब ये भी एकदम सिंपल जानने के लिए है कि गुजरात में कितने साइट्स जो थे वो ये ट्रेड अच्छी तरह से चलता रहे उस कन्वीनियंस के लिए ही बने थे। It was easier to reach the source of copper, chank shells and semi-precious stones from the outpost like Kuntashi, Nageshwar, Bagasara etcetera in Kutch Saurashtra. तो गुजरात में जो कच्छ सौराष्ट्र जगह है वहां पे जो अलग-अलग आउटपोस्ट बने थे जिसका नाम था कुंताशी, कुंताशी, नागेश्वर, बगासारा, इस जगह से हमें कॉपर मिलता था। चैंक शेल्स, चैंक शेल्स आपको पता होगा, आपने लास्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था। सेमी प्रीशियस स्टोन्स, ये सारी चीजें हमें मिलती थी जो आगे प्रोडक्शन के लिए जाती थी। It was also easier to ship out the finished goods from the outpost, और यहाँ से ही यही डॉकयार्ड का काम कर रहा है, यहाँ से शिप भी चली जाती थी। Located near the coast of Saurashtra, carrying out all the operation like procurement of the raw material, production of the finished goods and export from one place to same region certainly proves to be beneficial for trade. Harappan people built the trading outpost with the view in mind. These were small in extent but were important industrial centers. Dholavira was the city built to oversee the trading transactions in Saurashtra. Lothal was an important seaport. तो ये ऊपर सिटीज हमने ऑलरेडी देख लिए, छोटे-छोटे आउटपोस्ट का बात हमने यहाँ पे कर लिया। ये आउटपोस्ट पे अलग-अलग माल या तो रॉ मटेरियल्स एक्सट्रैक्ट किया जाता है, माल लोड किया जाता है, यहाँ से वो शिपिंग भेजते भी है। धोलावीरा से ये सारा चीज देखा जा रहा है, कंट्रोल किया जा रहा है। एंड लोथल एक अलग से सी पोर्ट है। सो ये पूरा एक सिस्टम अब पूरा जोड़ दिया उन्होंने। सो ये सारी चीजें। It is clear that a well-organized administrative system existed to manage the industrial production and import-export interrelation between the cities managing the trading operations. तो ये बहुत ही क्लियर हो चुका है, मतलब एकदम सिंपल सी बात है, बस वही बात रिपीट हो रही है बार-बार कि एक स्ट्रॉन्ग ये सब चलाने के लिए एक अच्छा खासा सिस्टम बनाने के लिए ये अच्छी तरह से चलता रहे, एक स्ट्रॉन्ग एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था, रूल्स फॉलो हो रहे थे, रेगुलेशंस फॉलो हो रहे थे एंड उस हिसाब से ही काम चल रहा था। Town planning, standardization of bricks, weight, seals, shapes, ornamentations of various objects confirm the presence of such administrative system. तो ये तो हमने ऊपर ही देख लिया कि ये सारी चीजें जो सेम वेट मेजर भी सेम था, सबके पास सेम मेजर होना चाहिए, वरना वो बोलेगा ये एक किलो है, हालांकि तब एक किलो नहीं बोला जाता होगा, बट वो एक बोलेगा ये एक किलो है, दूसरे के पास अलग वेट होगा तो सही मेजर नहीं होगा। तो ये सब स्टैंडर्डाइज चल रहा था हर चीज का, शेप साइज और हर चीज का। ये बताता है कि एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल सिस्टम था एडमिनिस्ट्रेशन का। However, the nature of Harappan polity, whether it was a single state or federation of small state, is not yet known. तो अभी तक ये नहीं क्लियर है कि कोई एक ही, जैसे कि सबसे बड़ा साइट जो हमारा राखी ग-, राखीगढ़ी था, वो ही पूरा सब चीज को कंट्रोल कर रहा था या सब अपना अपना एक कंट्रोल कर रहे थे, तो ये हमें ठीक से पता नहीं है कि एक सिंगल स्टेट था कि फेडरेशन पार्ट्स था। Cities like Mohenjodaro, Harappa, Dholavira, Rakhigarhi were perhaps regional capitals माना जाता है। ये रीजनल कैपिटल अलग-अलग रीजन में पड़ते, दूर-दूर, सब एक दूसरे से दूर-दूर है, तो एक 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 उतने उतने रीजन के कैपिटल मालूम होते हैं। सिटीज लाइक मोहनजोदारो, कालीबंग, Kalibangan, Lothal and Rakhigarhi were also important religious centres. और ये रिलीजियस सेंटर्स भी माने जाते हैं क्योंकि हमें यहाँ पे मिले थे फायर अल्टर्स, जहां पे हमने जलाने का देखा, फायर को पूजते थे हम लोग। Okay, Decline of final part of the chapter is decline. अब ये धीरे धीरे कम हो रहा है, अब धीरे धीरे नष्ट हो रहा है सब कुछ। Decline of the cities. When Harappan civilizations was discovered, it was presumed that its cities were destroyed by invading tribes who came from outside. Indra is described as Purandra, meaning the destroyer of fortified cities. The Harappan cities were fortified, thus befitting the definition of Pura. Okay, तो ये अब एक थोड़ा सा इन्होंने बहुत अलग तरीके से बताया कि जो फोर्टिफाइड सिटीज होती है, जिसको एकदम प्रोटेक्शन वाला वॉल से पूरा सिटीज को प्रोटेक्ट किया गया है, उसके डिस्ट्रॉयर को हम पुरंदर इंद्र कहते हैं। तो इनको डिस्ट्रॉय करने वाले भी वही है, ऐसा यहाँ पे उनका एक है क्या कहना है। सर मॉर्टिमर व्हीलर तो हमने ऊपर देखा था जो ब्रिटिश ऑफिसर थे। On this basis concluded that Indra destroyed the Harappan cities. इन्होंने कह दिया कि इंद्र ने इसे डिस्ट्रॉय किया गया है। In turn, it declared that the Vedic Aryans destroyed the Harappan cities under the leadership of Indra. और माना जाता है वैदिक आर्यंस लोग ने डिस्ट्रॉय कर दिया। This declaration of by Wheeler received general approval among the scholars at the time, और ये तब के लोगों ने मान भी लिया। However, more concrete evidence in the context of Harappan civilization is available now, लेकिन अब हमारे पास ज्यादा इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो गई। And does not agree with Wheeler's opinion, और व्हीलर ने जो ओपिनियन अपना दिया था उससे एग्री नहीं करते हैं। It is now known that Harappan civilization began to decline around 2000 to 1900 before Common Era. People had to migrate elsewhere with the begin, uh, begin the late Harappan period. तो अब वो माना जाता है कि ये कुछ अचानक से किसी इंद्र ने या आ, आ, वैदिक आर्यंस ने आके इसे डिस्ट्रॉय नहीं किया है, ये है धीरे धीरे लोग माइग्रेट होना चालू कर दिए क्योंकि वहां पर कंडीशन सही नहीं थी। Harappan civilization deteriorated as the cumulative effect of various factors such as decline in trade, climatic changes, weakening of economy. तो ये सारे अलग-अलग सारे अलग-अलग फैक्टर्स को मिला के कंबाइंड इफेक्ट है एक सिविलाइजेशन का खत्म होना। इकोनॉमिक काम नहीं कर रही है, ट्रेड बंद हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है। Harappan trade with Mesopotamia was a decline in the late Harappan period because Mesopotamian economy had weakened. तो मेसोपोटामियन की इकोनॉमी वीक हो गई थी तो ट्रेड रिलेशन खराब हो गए थे। One reason of it was, यहाँ पे रीजन क्या है कि क्यों हो गया था, because there was a conflict. कौन सा conflict? Internal conflict in Mesopotamia, यानी मेसोपोटामिया में आपस में उनके कुछ ना कुछ वॉर झिकझिक चालू हो चुकी थी। Along with increasing salination of the agricultural land was the main reason of decline of Mesopotamian civilization. तो वहां पर जो लैंड थी वहां पे सॉल्ट बहुत आने लग गया था लैंड के अंदर, क्योंकि रिमेंबर सारे के सारे रिवर के पास है, फ्लड होते हैं एवरी टाइम ये, और सॉल्ट छोड़ के जाते हैं। It weakened the Mesopotamian markets that was available in the Harappan goods. तो इससे ये रिलेशन कम हो गया।
सेकेंड है deteriorating environment was the main reason of decline of Mesopotamia. वहां पे एनवायरनमेंट भी चेंज हो गया, क्लाइमेटिक चेंज हो गए। Main reasons to decline of Harappan civilization too, ये भी हड़प्पन का भी मेन रीजन माना जाता है। Around 2000 before Common Era, the climate became increasingly arid. There were frequent famines. तो बहुत ही ड्राई रीजन होने लग गया, फेमाइंस आने लग गए। Degradation of cultivable land was on increase. तो कल्टीवेबल लैंड जिसपे हम कल्टीवेशन कर सकते हैं उसका खराब होना चालू हो गया बहुत ज्यादा मात्रा में। It is mentioned earlier, sites of Harappan civilization has been discovered in large numbers in the basin of Saraswati, which is known now known by Ghagar Hakra. तो सरस्वती रिवर जो एक पहले मानी जाती थी हमारी, जो अब ड्राई हो चुकी है पूरी तरह से, तो वो माना जाता है कि यहाँ पे ऐसा था कि ये लोग सरस्वती रिवर के थ्रू बहुत अपना काम चलाते हैं, लेकिन वो ड्राई हो चुकी थी और आज की तारीख में वो घाघर हकरा रीजन माना जाता है। The interrelation between the Harappan cities and the villages that form the support system of socio-economic life of cities dwindled in this period. तो ये जो आपस में इनका जो पूरा सिटीज और विलेजेस का सपोर्ट सिस्टम था वो धीरे-धीरे वीक हो गया। The devastating earthquake in the Saraswati basin was the major reason responsible for it. और इसका मेन रीजन था जो सरस्वती रिवर के अंदर माना जाता है बहुत बड़ा अर्थक्वेक हुआ था, जिससे सरस्वती नदी जो है पूरी लाइक uh, धस गई थी और उसका कोर्स चेंज हो गया था और ड्राई हो चुकी थी, अंडरग्राउंड हो चुकी थी। ये सारा थियरीज है अलग अलग। The earthquake raised the ground level of the uh, river bed, causing a barrier causing Satluj and Yamuna, the tributaries of Saraswati, to change its course. As a result, the Saraswati dried up and the Harappans had to migrate elsewhere. Harappan cities were abandoned. पूरा पूरा सिटी छोड़ के जाना पड़ा क्योंकि पानी जो सबसे बड़ा सोर्स होता है हर चीज का हमारे लिए, वो नहीं रहा अब हमारे पास। The settlements that came up on the remains of Harappan cities were not developed and rich. जो उसके ऊपर अब नेक्स्ट सेटलमेंट आए वो इतने रिच और ये नहीं थे। These settlements belong to late Harappan people. The pottery houses for funerary customs of these people were different. इनके घर वगैरह सब कुछ अलग था। Late Harappan people were forced to migrate because of natural calamities. और इनको भी जगह छोड़ के जानी पड़ी क्योंकि नेचुरल कैलामिटीज होने लग गई थी। New villages were settled by the mature Harappan and late Harappan people wherever they went. अब वो जहां भी जाने लग गए वहां ही अपना सिस्टम चालू करने लग गए। It began to rise a new rural culture. अब ये अलग ही रूरल कल्चर चालू हो गया। Spread of this new cultures in seen in Rajasthan, Gujarat, Malwa and Maharashtra. तो अब ये जितने साइट्स है सारे Harappa के, वहां से अगर लोग अलग-अलग डायरेक्शन में माइग्रेट होंगे तो आपको पूरा महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात ये स्टेट्स मिलेंगे। तो यहाँ पे अलग-अलग रीजन्स जो है वो पुराने पुराने पूर्वजों को ट्रैक किया जाएगा तो वो सारे के सारे late Harappan people and mature Harappan people के एंसेस्ट्री में आते हैं। These new cultures known as the Chalcolithic cultures, we will learn about the cultures in the next lesson. तो ये नेक्स्ट कौन सा अभी है जो हमने फर्स्ट चैप्टर से ये वर्ड पढ़ रहे हैं हम लोग, सो ये हम नेक्स्ट चैप्टर में, आगे वाले चैप्टर में देखेंगे। So that was the end of the chapter. I hope आपको समझ में आया, I hope आपको मजा आया। एंड, uh, नोट्स बनाइए, अच्छे से लिखिए, रीड करिए खुद से। और ये आपको एक ग्राफ दिया अलग-अलग कौन से, uh, you know excavators थे, कौन से, uh, डायरेक्टर जनरल्स थे, उनका दिया हुआ है एक चार्ट, इसको रेफर करिएगा जरूर। So that was the end of the chapter. Like the video, share the video, subscribe to the channel guys. Thank you so much. Keep learning, keep sharing and keep smiling. Thank you.